Antar Aatma ki Jyoti Ko Jaane Ka Vigyaan Jyotish. आज हमारे साथ art of living Jyotish Vastu academy के प्रमुख आशुतोष भैया हैं। आज का session आप कहीं भी बैठ के देख रहे हो पूरे दुनिया में, ये session के बाद आपकी लाइफ वैसी नहीं रहेगी जैसे session के पहले थी। कुछ तो बदल जाएगा, भले ही वो पॉइंट में हो या ज्यादा परसेंटेज में हो, बट गारंटीड है बदलेगा तो जरूर। बट ये है कि जब भी भी आप जिस भी टाइम फ्रेम में आप ये session देखो, आप थोड़ा सा एक सिंसियरिटी के साथ देखना और इस भाव से देखना कि गुरुदेव की तरफ से कोई एक मैसेज है जो आपके लिए इस session में छुपा हुआ है। और आज गुरुदेव के विजन के बारे में भी जानेंगे और बहुत सारी बातें हैं करने को इस session में, तो इस session की शुरुआत करते हैं। समीर भैया प्लीज एक बार, समीर जी हमारे साथ को-होस्ट कर रहे हैं आज, प्लीज एक बार आप आशुतोष भैया के बारे में बताइए थोड़ा सा बिफोर we start.
Yes, जय गुरुदेव। मेरा नाम समीर है और गुरुदेव का मैं एक डिवोटी हूँ आप ही के जैसे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है उसके ऊपर हम बड़े ब्लेस्ड है कि गुरुदेव की जो विजन है jyotish से रिलेटेड और हमारा जो jyotish Art of Living का jyotiṣ Vastu Academy है, इसके जो प्रमुख हमारे साथ जुड़े हुए हैं ashutosh chawla भैया। बिल्कुल हम इनको बहुत अच्छे से जानते हैं, कईयों ने हमने इनके सारे वीडियोस देख रखे हैं। वैसे सोशल मीडिया पे तो ये छाए रहते हैं, बट आज हमारा सौभाग्य है कि आज Sattva Talks के माध्यम से आज हमारे साथ है। तो आशुतोष भैया के बारे में मैं क्या कहूँ, he is an astrologer par excellence. ये 20 साल से भी ज्यादा का एक अनुभव रखते हैं jyotish के इस फील्ड में। More than 2 decades of experience in jyotish consultation and research. तो uh, गुरुदेव से तो बड़े लंबे समय से ये जुड़े हुए हैं, हमारे जैसे ही डिवोटी हैं। ये jyotiṣ Vastu Academy के सीनियर फैकल्टी हैं और इस वक्त एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी निभा रहे हैं jyotiṣ Vastu Academy के बीइंग एन एडमिन और प्रमुख के अपने दायरे में। और इनका मैं अगर क्या बखान करूं कि बस कंसल्टेशंस और रिसर्च ये इनका फोर्टे है। तो रिसर्च में इनके काफी सारे रिसर्च पेपर्स अब तक ये बड़े-बड़े जो jyotish प्लेटफॉर्म्स है, पीवी रमन जो jyotish एकेडमी या इनका जो रिसर्च प्लेटफॉर्म है वहां पे ये प्रेजेंट कर चुके हैं। देश विदेश में 50 से भी ज्यादा कंट्रीज में इनके कंसल्टेशंस और रिसर्च को प्रेजेंट किया जा चुका है और हम सबको jyotish के माध्यम से ये मार्गदर्शन करते रहते हैं।
तो आज का जो हमारा टॉपिक है कि ज्योतिष, जिसको हम आजकल देखते हैं कि ये सिर्फ एक आ, मतलब हम जानना चाहते हैं कि आगे क्या होने वाला है, तो इससे भी कई गुना ज्यादा बढ़ के जो ज्योतिष का जो ये विज्ञान है, प्राचीन विज्ञान है, इसके ऊपर ये हमें आज अवगत कराएंगे कि ये एग्जैक्टली है क्या, गुरुदेव के इसके बारे में क्या मत है। और हमारा जो आज का टॉपिक है उसके बारे में मैं अभिषेक भैया से कहूंगा कि प्लीज आज के टॉपिक से हमें थोड़ा अवगत कराइए, और आशुतोष भैया से मैं कहूंगा कि आप इसके ऊपर थोड़ा आगे प्रकाश डालें।
यस
जय गुरुदेव।
भैया, सबसे सबसे इंटरेस्टिंग जो चीज लोगों को लग रही है, Antar Aatma ki Jyoti Ko Jaane Ka Vigyaan Jyotish। तो ये Antar Aatma ki Jyoti है क्या और ज्योतिष के जरिए कैसे जाना जाता है इसे? क्योंकि ज्योतिष तो जनरली हम मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड की चीजों को सॉर्ट आउट करने के लिए समझते हैं, लेकिन ये टॉपिक देख के लोगों को थोड़ा सा समझ नहीं आ रहा कि ये कैसे जान सकते हैं ज्योतिष के जरिए।
जी, अक्सर, अ, अक्सर हम astrology और ज्योतिष में कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं कई बार लोगों से मिलता हूं और सबसे पहला सवाल यही होता है कि आपको क्या लगता है ज्योतिष और astrology में क्या फर्क है? तो जो आमतौर पे मुझे जवाब मिलता है वो यही होता है कि एक हिंदी एक इंग्लिश है, पर थोड़ा फर्क है। जैसे हम बायोडायनामिक्स की जानकारी को बायोलॉजी बोलते हैं, जियोडायनामिक्स की जानकारी को, भूगर्भ की जानकारी को जियोलॉजी बोलते हैं, वैसे तारे सितारों की जानकारी को हम astrology बोल सकते हैं। उनका क्या इम्पैक्ट है, किस तरह से, अ, चलते हैं। एस्ट्रोनॉमी भी बोल सकते हैं, astrology भी बोल सकते हैं। astrology को हमने यहाँ तक एक्सटेंड किया है कि हाँ, इन तारे सितारों का हमारे जीवन पर क्या इम्पैक्ट आता है और किस तरह से हमारा जीवन इनसे बदला जाता है, हमारी स्ट्रेंथ्स वीकनेसेस कैसे इनसे डिसाइड होती है। तो ये सब हमारे मन में आज तक भ्रांतियां रही हैं astrology को लेकर के। लेकिन जब हम ज्योतिष की बात करते हैं तो ये बहुत बड़ा टर्म है। एक्चुअली जो, जो सही शब्द है जिसको हमें यूज करना चाहिए वो ज्योतिष ही है, अगर आप ज्योतिष सच में सीख रहे हैं तो। ज्योतिष एक वेदांग है, है ना। बहुत से लोगों के मन में भ्रांति है कि ज्योतिष वेदों से है ही नहीं, जबकि वेदांग वेदों का एक अंग बताया गया है। जिस तरह से योग के आठ अंग बताए जाते हैं, अष्टांग योग बोला जाता है, और योग में स्थित होने के लिए आपको हर एक अंग को अटेंड करना पड़ता है। आप ये नहीं कह सकते कि बिना यम नियम फॉलो किए सीधा समाधि में जाएंगे। वैसे ही वेद में, यानी आपको ज्ञान में एस्टैब्लिश होना है, नॉलेज स्ट्रीम में एस्टैब्लिश होना है, तो आपको वेदों के सारे अंगों को अटेंड करना पड़ता है। और ज्योतिष छह वेदांगों में से एक वेदांग है जिसको बोला जाता है ज्योतिष वेदों की आंख है।
कुछ समय पहले हमारे सारे पुराने ज्योतिष स्टूडेंट्स के साथ में गुरुदेव का एक इंटरेक्शन हुआ था, जिसमें गुरुदेव ने बहुत अच्छे से बताया था कि jyotish is the eyes of the body of knowledge. ये गुरुदेव का स्टेटमेंट है, Jyotish is the eyes of the body of knowledge. तो यानी ज्ञान चक्षु जिसको बोला जाता है वो ज्योतिष से प्राप्त होता है, वो वो ज्योतिष है। गुरुदेव ने एक बहुत अच्छी डेफिनेशन दी है बहुत साल पहले जब हमारा ये डिपार्टमेंट नया नया शुरू हुआ था, परम पूज्य गुरुदेव की ब्लेसिंग से, 2017 की बात है, उस वक्त हमने एक ज्योतिष कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की थी और सौभाग्य से गुरुदेव ने ही उसका इनॉग्रल एड्रेस दिया था और बहुत सुंदर एक डेफिनेशन बताई थी। उस पूरी कॉन्फ्रेंस का जो एड्रेस है वो हम अक्सर अपने कोर्सेज की शुरुआत उसी से करते हैं कि गुरुदेव क्या कहते हैं, वहीं से हम कोर्स शुरू करते हैं अपना। तो उसमें बहुत अच्छा डेफिनेशन दिया था गुरुदेव ने कि ज्योति ज्योति को पहचाने वो ज्योतिष है। Light in me identifies the light in you, कि किसमें कितना तेल बाकी है, कितनी लंबी बत्ती है, कब तक जलेगी, कितनी देर तक जलेगी, ये सब चीजें वो डिटेलिंग है। पर एक ज्योति, एक मेरे अंदर का प्रकाश आपके अंदर के प्रकाश को समझ पा रहा है, इस इस प्रक्रिया को ज्योतिष कहते हैं। ज्योति ज्योति को पहचाने। अगर हम ज्योतिष शब्द को भी थोड़ा सा तोड़ के देखते हैं तो ये दो दो शब्दों से बना हुआ है, ज्योति और ईश्वर। यानी एक ऐसी ज्योति, ऐसा प्रकाश जो हमें ईश्वरत्व तक लेके जाए, परमात्मा के आत्मा के दर्शन कराए या शिव तत्व के दर्शन कराए। तो ज्योतिष तो इतना बड़ा सब्जेक्ट है। हाँ, उसके अंदर प्रिडिक्टिव पार्ट एक एक डेफिनेटली एक पार्ट होता है, जो हमारे ऋषियों ने जब ये सारा ज्ञान दिया था तो ये सारी चीजें बताई थी कि कैसे देखना है कि तुम्हारी शादी कब होगी, कैसे देखना है कि तुम धनी कब बनोगे, कैसे देखना है कि तुम्हारे बच्चे कब होंगे, कैसे देखना है कि वो तुम्हारा ख्याल रखेंगे या नहीं रखेंगे। ये सब चीजें सिखाई गई थी। पर इसका पर्पस कभी ये नहीं था कि सिर्फ तुम भविष्य की जानकारी ले लो। ये ऐसा समझिए कि अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर आपको पूरा चेकअप करके बताता है, भैया आपको तो 104 बुखार है, बस। हाँ तो ठीक है, बुखार है, आगे क्या? तो आगे उपाय भी तो देना पड़ता है, रास्ता भी तो बताना पड़ता है, ठीक भी तो करना पड़ता है। वैसे ही ज्योतिष एक ऐसा विज्ञान था, हमेशा से रहा है, हालाँकि पिछले कुछ दशकों में आ, काफी, या पिछले कुछ सेंचुरीज में भी बोल सकते हैं कि रूढ़िवाद की वजह से या बहुत से आ, गलत या गलत समझ की वजह से इसका कोई और ही स्वरूप बनता चला जा रहा है।
पर यही हमारा प्रयास है, गुरुदेव का विजन भी यही है कि हम इस ज्योतिष को जितना हो सके ऑथेंटिक और प्योर तरीके से लोगों तक पहुंचाएं। ज्योतिष का ज्ञान मतलब विस्तृत चीज है, बहुत विस्तृत चीज, जिसमें आपको थोड़ा इस बात को और एक लेवल पे आगे समझें, जो जिनको हम प्लैनेट्स बोलते हैं कि प्लैनेट्स का हमारे जीवन पर असर पड़ता है। मेरे ज्योतिष लेसन का पहला लेसन हमेशा यही होता है कि पहले तो astrology और ज्योतिष को अलग-अलग कर दो। ज्योतिष सीख रहे हैं हम, और ज्योतिष में प्लैनेट्स नहीं होते, हम ग्रहों की बात करते हैं। ये भी हिंदी और इंग्लिश ही लगता है, पर ऐसा है नहीं, है ना। प्लैनेट्स तो हमने जो पढ़े होंगे सोशल स्टडीज की क्लास में, वो प्लैनेट्स, और जब हम नवग्रहों की बात करते हैं तो वो बिल्कुल अलग हो जाता है। महर्षि पाराशर ने अपने पहले चैप्टर में बृहद पाराशर होरा शास्त्र ज्योतिष शास्त्र का सबसे ऑथेंटिक टेक्स्ट, सबसे अथॉरिटी टेक्स्ट माना जाता है कलयुग के लिए। महर्षि पाराशर ने पहले चैप्टर ऑफ बृहद पाराशर होरा शास्त्र में बताया है कि भगवान विष्णु ने नवग्रहों के रूप में अवतरण किया। जब हम बात कर रहे हैं भगवान विष्णु ने नवग्रहों के रूप में अवतार लिया, तो पहले यह भी समझना पड़ेगा भगवान विष्णु कौन है। वो चतुर्भुज रूप धारण किए हुए शेष शैया पे लेटे हुए वो भगवान विष्णु है, या वो शक्ति है जो विशिष्ट रूप से हर अणु में मौजूद है। इसीलिए तो विष्णु कहा जाता है, जो विशिष्ट रूप से हर अणु में है। जब हम मंत्र करते हैं शुक्लांबरधरम विष्णुम शशिवर्णम चतुर्भुजम, तो हम बोल तो रहे हैं विष्णु, पर यह मंत्र है गणपति के लिए, क्योंकि यहाँ यही बता रहे हैं वो गणपति की शक्ति जो कण कण में मौजूद है। तो वो शक्ति जो हर कण में, हर अणु में विशिष्ट रूप से प्रेजेंट है, उसको विष्णु शक्ति कहा जाता है। वो चाहे हमारा अंतःकरण हो, हमारा करण या हमारे शरीर हो, हमारे उपकरण हो जो हम यूज करते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स हम यूज करते हैं, या हमारा वातावरण हो, हर जगह विष्णु शक्ति व्याप्त है। और यही विष्णु शक्ति अपने नौ अलग-अलग आयामों के द्वारा, अपने नौ अलग-अलग तरीकों से इस सृष्टि का संचालन करती है। विष्णु शक्ति को ही नौ अलग-अलग भागों में बांटा गया है, जिनको नवग्रह शक्ति बताया जाता है। तो नवग्रह वो नहीं है जो आकाश में घूम रहे हैं, सिर्फ वो नहीं है जो आकाश में घूम रहे हैं, वो भी हैं, लेकिन नवग्रहों का थोड़ा सा उसका स्पेक्ट्रम थोड़ा बड़ा करके देखना पड़ेगा। नवग्रहों में हमारे अंदर भी हैं, हमारे अंतःकरण में भी है, हमारे शरीर में भी है, हमारे आसपास भी हैं, हमारे वातावरण में भी हैं। हम लगातार नवग्रहों के अंदर ही हैं, नवग्रह ही नवग्रह से इंटरेक्ट कर रहे हैं। आप बोलिए कि आपके अंदर कहाँ है, तो मैं बोलूंगा आपकी आत्मा का प्रकाश जो है वो सूर्य देव है। आपके अंदर का जो अंधकार या अज्ञानता के वश से जो अहंकार आया है वो राहु महाराज है। हमारे जो स-, हमारे जो चित्त में, जो हम सिक्स लेयर्स ऑफ एग्जिस्टेंस की बात करते हैं, जो हम चित्त की बात करते हैं, वो शनिदेव का रेल्म है, जो कर्मों का रेल्म है। कर्माधिपति बोला गया है ना शनिदेव को, तो चित्त के रेल्म के अधिकारी तो शनिदेव ही हुए।
हमारी बुद्धि जो है वो गुरु और बुध दो अलग अलग ग्रहों से चलती है। जब हम कुछ पढ़ा रहे हैं, कुछ डिसीजंस ले रहे हैं, तो हमारी गुरु शक्ति प्रबल होती है, वो बुद्धि से गुरु शक्ति चल रही है। जब हम कुछ सीख रहे हैं, एक विद्यार्थी के रूप में होते हैं, तो हमारे अंदर बुध की शक्ति होती है। दोनों में बुद्धि चल रही है। हमारा मन चंद्र है, चंद्रमा मनसो जाए, ऐसा बोला जाता है। चंद्रमा उस विशाल विराट पुरुष के मन से जन्म लिया है चंद्रमा ने, और चंद्रमा का हमारे मन पे पूरा कंट्रोल है। तो आप जिसको आप समझते हैं वो कहाँ है? वो तो सब ग्रह हैं। आप अपने आप को मन समझते हो, बुद्धि समझते हो, चित्त समझते हो, अहंकार समझते हो, पर वो सब तो ग्रह हैं। हम शरीर में देखते हैं हमारी हड्डियां सूर्य हैं, हमारी मसल्स मंगल है, हमारी स्किन बुध है, हमारा हमारा रक्त चंद्र है, हमारी बोन मैरो भी मंगल है। आप कुछ भी बताओ, आपके ऑर्गन्स की बात करो तो आपका आपका लीवर गुरु है, आपका गॉल ब्लैडर मंगल है, आपकी किडनी शुक्र है, आपके सारे ऑर्गन्स कोई ग्रह हैं, ग्रह की शक्ति है। हमारे आसपास हमारे परिवार में बात करते हैं, आपके पिता सूर्य हैं, आपकी माता चंद्र हैं, आपके भाई मंगल हैं, आपके घर में बच्चे हैं तो वो बुध हैं, आपके गुरु गुरु हैं, जो घर में बड़े बूढ़े लोग हैं वो सब शनिदेव हैं। आप कहाँ ग्रहों से अलग हो? आप जो इंस्ट्रूमेंट यूज करते हो, आपका मोबाइल राहु महाराज है, आप किताब पढ़ रहे हो तो गुरु को पढ़ रहे हो। हम ग्रहों में ही हैं, ग्रहों से ही बने हैं, ग्रहों की शक्ति ही ग्रहों की शक्तियों के साथ खेल रही है। पर अब इनको ग्रह क्यों कहा जाता है? ये तो समझ में आया कि ग्रह केवल आकाश में घूमने वाले प्लैनेट्स ही नहीं, हम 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 बने ही ग्रहों से है, हमारे आसपास सब ग्रहों की शक्ति है। पर ये ग्रह ग्रह का शब्द जो है, आप आप देखिए ग्रह शब्द क्यों बोलते हैं? प्लैनेट का सिंपल ट्रांसलेशन ग्रह नहीं है। जो संस्कृत शब्द ग्रह यूज किया गया है, इससे मिलता जुलता शब्द हमने बहुत सुना होगा, जिसको हम ग्रहण बोलते हैं। अभी ग्रहण गया ना, सूर्य ग्रहण हुआ अभी। एक और जगह यूज करते हैं, भोजन ग्रहण कीजिए। तो ये ग्रहण का मतलब क्या है? ग्रहण का मतलब है कंज्यूम करना, ले लेना। भोजन ग्रहण कीजिए, कंज्यूम कीजिए। सूर्य ग्रहण हुआ मतलब एक छाया ने सूर्य को कंज्यूम कर लिया। इसके पीछे जब राहु केतु की कहानी सुनेंगे तो समझ में आएगा कि ये एक्चुअली कंज्यूम करना ही था। राहु ने भगवान विष्णु से वरदान मांगा था कि मैं सूर्य और चंद्र को समय समय पर खा जाऊं। भगवान विष्णु ने तथास्तु भी कहा था, पर वो भूल गए थे कि उनकी सिर्फ गर्दन ही बची है, शरीर तो जा चुका है। तो एक तरफ से जैसे ही वो खाते हैं, दूसरी तरफ से वो बाहर निकल जाते हैं। वो बार बार आते हैं, खाते हैं, बार बार आते हैं, खाते हैं, हर साल आते हैं, दो तीन बार आके कोशिश करते हैं। तो ये ग्रहण प्रक्रिया चलती रहती है। ग्रहण यानी वो शक्तियां जो ग्रहण करे वो ग्रह हैं।
केवल राहु केतु ही ग्रहण नहीं करते। नवग्रह मतलब वो शक्तियां जो लगातार ग्रहण कर रही हैं। क्या ग्रहण कर रही हैं? जो मन, वाणी और कर्म से हम लगातार इंप्रेशंस बनाते रहते हैं हमारे चित्त पे, उन सबको ग्रहण करके हमको मुक्त कर रही हैं, वो शक्तियां ग्रह हैं। इसीलिए कहा जाता है कोई भी ग्रह बुरा नहीं है, सभी ग्रह हमारे भले के लिए काम कर रहे हैं, हमको एनलाइटनमेंट तक ही लेके जा रहे हैं। हम कुछ और ना भी करें, सब ग्रहों को अपना काम करने देना, सब ग्रहों को अपना काम करने दे तो भी ग्रह हमको एनलाइटन कर देंगे, क्योंकि उनका काम ही यही है। ग्रह, ग्रह का मतलब ये, उनको ग्रहण करना है, उनको खत्म करनी है हमारे कर्मों की, हमारे इंप्रेशंस को। तो इस यात्रा में ये जो प्रोसीजर होता है कि ग्रह लगातार हमारे कर्मों को खत्म कर रहे हैं, कुछ ग्रह जो होते हैं वो अच्छे टीचर्स जैसे होते हैं। जैसे गुरुदेव ने बताया है ना कि दो तरह के गुरु होते हैं, एक वो गुरु जो आपकी जो इच्छा है सब कुछ पूरा करते हैं और बोलते हैं अब आगे बढ़ जाओ। दूसरे वो गुरु आपने एक इच्छा बताई तो पक्का करेंगे कभी पूरी नहीं हो, ताकि आप उसको छोड़ो और आगे बढ़ जाओ। सुना है हमने सत्संग में गुरुदेव अक्सर ऐसा बोलते हैं, कई बार बताया ये। गुरुदेव कहते हैं हम तो तुम्हारी सब इच्छा पूरी करने वाले गुरु हैं, और गुरु होते हैं हमारे जिन, जिनके साथ शायद गुरुदेव ने कई इंटरेक्शन किए हों, वो तो ऐसे गुरु थे कि जिनकी आपने एक इच्छा बता दी, आपकी इच्छा है कि आप, आपने कभी बता दिया कि मुझे मोतीचूर के लड्डू पसंद है, तो वो पक्का करेंगे कि आपको जिंदगी भर मोतीचूर के लड्डू नहीं मिले, सब कुछ मिलेगा पर मोतीचूर के लड्डू नहीं मिलेंगे, ताकि आपकी वो इच्छा पूरी खत्म हो जाए अंदर से। तो दो तरह की अप्रोच होती है मुक्त करने के लिए, सिखाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए। तो एक सॉफ्ट अप्रोच होती है प्रेम वाली, जो चाहा वो मिल गया। तो कुछ ग्रह भी ऐसे हैं जो सॉफ्ट अप्रोच रखते हैं, हमको सब कुछ देते हैं, उनको हम शुभ ग्रह बोलते हैं। कुछ ग्रह ऐसे हैं जो थोड़ी टफ अप्रोच रखते हैं, हम उनको पाप ग्रह कहते हैं, उनसे थोड़ा डरते हैं। जैसे शनिदेव हो गए, राहु महाराज, केतु महाराज, मंगल देव, थोड़ा डर लगता है कि हाँ इनकी दशा आ रही है, क्योंकि ये थोड़े से टफ टीचर हैं, पर है तो ये भी टीचर, चाहते तो ये भी हमारा भला है, चाहते तो यही है कि हम भी मुक्त हो जाएं। जो गुरु चाहते हैं वही शनि भी चाहते हैं, अप्रोच अलग अलग है। गुरु जब तुमको तुम्हारे साथ आएंगे तो तुम्हारे कान खींचेंगे, गाल खींचेंगे, तुमसे पूछेंगे कैसा है तू, ठीक है ना, और तुम बहुत अच्छा, हम बहुत अच्छा फील करते हैं। ये गुरु का अप्रोच है। जब शनिदेव का अप्रोच होगा, तुम्हारे सामने से इग्नोर करके चले जाएंगे रॉयली, तुमको लगेगा अरे अभी कल तो ठीक से बात की थी, इतना अटेंशन मिला था, आज पूरा रॉयली इग्नोर कर दिया। उसके बाद पता नहीं अंदर कुछ होने लगेगा, उसके बाद फॉरेन चले जाएंगे कि दूसरी कंट्री में घूमते रहेंगे, अंदर विरह भाव उत्पन्न होगा, तड़प उठेगी, वो तड़प में आंसू बहेंगे। ये शनिदेव की शक्ति है।
काम तो दोनों ही कर रहा है। जब गाल खींचे जा रहे हैं, प्यार से बात की जा रही है, कान खींचे जा रहे हैं, तब भी ग्रहों की शक्ति, गुरु की शक्ति है। और जब इग्नोर करके बहुत समय तक डिस्टेंस बना लिया जाता है और वो विरह की अग्नि में जलते हैं, हम प्रेम के आंसू बहाते हैं, वो शनिदेव की शक्ति है। है तो सब वही, अलग-अलग अप्रोच है और पर्पस एक ही है कि हम सब कर्मों से मुक्त होकर के दिव्यत्व को प्राप्त हों। अब इस रास्ते में चलते चलते हमारा मन भटकता है, हम सुखों में उलझ जाते हैं और दुखों में बहुत डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो इस वक्त जब हम सुखों में बहुत ज्यादा उलझ रहे हैं, दुखों में ऊब डूब कर रहे हैं, डैबल कर रहे हैं और संभाल नहीं पा रहे अपने आप को, उस वक्त jyotish काम आता है। उस वक्त ये ज्ञान काम आता है कि ये सब तुम्हारी मुक्ति के लिए ही है। उस वक्त अगर कोई ये बता दे कि ये जो परेशानी आ रही है, ये जो डीले आ रहा है, ये टेम्पररी है, इसके बाद सब ठीक हो जाएगा, तो मन तर जाता है, मन स्थिर हो जाता है। कोई मेरे पास आकर के बार बार पूछ रहा था, भैया मेरी शादी कब होगी? फिर हर हर महीने आकर के, हर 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 हफ्ते आकर के, भैया मेरी शादी कब होगी, शादी कब होगी? मैं हर बार टालता था कि बुरा नहीं लगे बेचारे को। फिर एक दिन मैंने बोल दिया, पांच साल नहीं होने वाली, एटलीस्ट मन तो शांत हुआ, करियर पे फोकस करो अभी, मन तो शांत होगा कम से कम। ये एक तरीका है मन को निकालने का। दूसरा तरीका, अगर अगर दिखता है कि हाँ कुछ महीने में होने वाली, तैयारी कर लो, बिल्कुल कभी भी रिश्ता पक्का होगा, हो जाएगी, मन शांत हो जाएगा। ये सारी चीजें ऋषियों ने बताई थी, प्रिडिक्टिव चीजें, जिससे हम अपने मन को शांत करके अपने मेन मुद्दे पर आ जाएं। पॉइंट ऑफ फोकस क्या है? आध्यात्म है। मनुष्य जन्म मिला है आध्यात्मिक उन्नति के लिए तो मिला है, सिर्फ पैसा कमाने के लिए तो मिला नहीं है, परिवार बनाने के लिए तो मिला नहीं है। और, और अगर कोई ऋषि ने ये ज्ञान दिया है, जिसको वेदांग में माना गया है, अलग-अलग वेदों में उसके बारे में बताया गया है, जिसके लिए गुरुदेव ने बोला है कि अलग से डिपार्टमेंट बनाओ और शुरू करो इस ज्ञान को आगे लोगों तक पहुंचाना, तो ये केवल ये बताने के लिए तो नहीं होगा कि जॉब कब लगेगी, शादी कब होगी। कुछ तो बड़ी बात है इसके पीछे, कुछ तो आध्यात्म छुपा है। देखो, ये बात तो हम सबको मान, हम सबको, हमको माननी पड़ेगी कि गुरुदेव धरती पर आए हैं तो हम सबको आध्यात्म में आगे बढ़ाने आए हैं।
हम सब गुरुदेव के साथ जुड़े हैं क्योंकि हम सब में आध्यात्मिक रुचि है या आध्यात्म में जाने की इच्छा है, अपने आप को मुक्त करने की इच्छा है, भक्ति में उतरने की इच्छा है, इसीलिए गुरुदेव से जुड़े हैं ना। वैसे तो अलग-अलग रीजंस होते हैं, आरती, अर्थार्थी, जिज्ञासु और ज्ञानी, चार तरह के भक्त, पर, पर मुख्यतः पर्पस क्या है? आध्यात्म में आगे बढ़ना। अब आध्यात्म में आगे बढ़ने से पहले अगर कुछ छोटी-मोटी इच्छाएं होती है तो गुरुदेव पूरा कर देते हैं, पर सिर्फ यही पर्पस तो नहीं है। तो अगर हम कुछ कर रहे हैं तो उसकी कुछ ना कुछ तो बड़ी बात होगी, कुछ तो गहरा बात, गहरी बात होगी, सिर्फ ऊपर ऊपर की बात तो हो नहीं सकती है। हमको भी jyotish को उसी तरह से समझना चाहिए। सारी चीजें सीखने वाली जरूरी होती हैं। ये जानना अच्छा है कि आगे कोई बीमारी तो नहीं आने वाली है, इसका क्या उपाय होता है, कोई परेशानी आ रही है तो उसका क्या उपाय होता है, कहीं खुशियां आ रही हैं, अच्छे कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही है तो मैं उसको कैसे बेहतर तरीके से वो कर सकूं, उसके लिए क्या उपाय होते हैं। ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है जानना, पर सिर्फ यहां पर रुकना नहीं है, इसके आगे बढ़ना है। वही सही jyotish का ज्ञान है, है ना। predictions सीखना बड़ी बात नहीं है, एक महीने में सबको predictions आ जाते हैं, वो सिखाए जा सकते हैं। एटलीस्ट ये देखना, मुहूर्त देखना और, और, अ, कुछ बेसिक सवालों के जवाब दे देना इतनी बड़ी बात नहीं है। पर jyotish हमारे जीवन में बदलाव लेकर के आए, हमको नई आध्यात्मिक गहराई का अनुभव कराए, तो ये कारगर है, तो हम सही रास्ते पे जा रहे हैं। और jyotish को हमेशा उसी नजर से देखना चाहिए और उसी भाव से इसमें उतरना चाहिए। जब हम ज्योतिषी के पास जाते हैं जन्मपत्री दिखाने के लिए भी, तो अक्सर मन में बहुत सारी बातें होती हैं और जो बिल्कुल ठीक है, कुछ गलत नहीं है उसमें। अगर कोई परेशानी आ रही है तो उस परेशानी से निकलने के लिए उपाय ढूंढना कोई गलत बात नहीं है। और ये तो बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए कि अगर हम उस परेशानी से निकलने का उपाय ढूंढ लेंगे तो ये कर्म अधूरा रह जाएगा अगले जन्म में। ये बहुत बार मुझसे लोगों ने पूछा है कि भैया अगर हम उपाय करेंगे तो ये कर्म तो हम, हम नहीं भोगेंगे, और कर्म नहीं भोगेंगे तो ये फिर से आएगा, तो हम मुक्त नहीं हो पाएंगे। तो उसमें अलग-अलग, इनफैक्ट हम कर्मों की बात करते हैं तो बहुत अलग डीप टॉपिक हो जाएगा, कितने तरह के कर्म होते हैं और किस तरह से ज्योतिषीय उपाय भी कर्मों से उभरने का ही तरीका है। कर्मों को भोगना एक तरीका है, तो कर्मों को मजबूती के साथ, अपनी स्ट्रेंथ के साथ, जैसे गुरुदेव बताते हैं कि तीर तो आएगा, अगर कर्म है तीर आके लगेगा आपके सर पे तो लगेगा, और वो आपके सर को चोट नहीं पहुंचाएगा, उपाय किए हैं तो आपकी टोपी को उड़ा के ले जाएगा बस।
पत्थर अगर आपको कोई किसी ने मारना, किसी के भाग्य में लिखा है कि पत्थर पड़ेगा आपको किसी के थ्रू, तो पत्थर पड़ेगा, लेकिन वो रुई में लिपटा हुआ पत्थर होगा, आपको चोट नहीं पहुंचाएगा। ये उपाय का या ज्योतिषीय ज्ञान का एक मेन पर्पस होता है। हम अक्सर बोलते हैं अगर आप ज्योतिषी के पास जा रहे हैं तो दो या तीन मुख्य चीजें हैं। अगर आपको ये पर्पस है तो, अगर आप कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना चाहते हैं और कंफ्यूज हो रहे हैं, आपको लगता है कि अगर गलत डिसीजन लिया तो समय बर्बाद होगा, तो ये जो रिस्क होता है फ्यूचर का जिसके बारे में हम नहीं जानते, उसको कम करने के लिए हम अक्सर ज्योतिषी के पास जाते हैं, ताकि हम डिसीजन ले रहे हैं उसमें ऑलरेडी रिस्क तो है, आप थोड़ा बता देंगे तो कम रिस्क के साथ में हम बेटर चॉइस कर पाएंगे। तो ज्योतिषी पॉसिबिलिटीज बताते हैं कि ये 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 पॉसिबिलिटीज आपके लिए बेस्ट हैं, इस तरह से डिसीजन लोगे तो और अच्छा कर पाओगे। अगर आप मुझसे पूछे, मैं ऐसे ज्योतिषी के पास जाना बिल्कुल पसंद नहीं करूंगा जो गारंटी के साथ बोलता हो मैंने बोल दिया ऐसे ही होगा आपके साथ। मुझे नहीं चाहिए ऐसा ज्योतिषी जो ये, जो मुझे इस बात में बांध दे कि तुम्हारा पूरा लाइफ डेस्टिनी से चल रहा है, जो लिखा है वही है और मैंने बोल दिया वही होगा। मुझे ऐसे ज्योतिषी पसंद आएंगे जो मुझे पॉसिबिलिटीज बताएं, जो मेरे लिए संभावनाओं के क्षेत्र बताएं कि ये सारी संभावनाएं आपके लिए खुली हैं, आप जो चाह आप आगे कर सकते हो, इसमें से बेहतर ये होगा, जो एक रास्ता बताने का काम करे, एक जीपीएस जैसा काम करे। आप खुद बताइए, अगर आप किसी ज्योतिषी के पास जाते हैं, मान लो अभी आप करियर लेने के टाइम पे, वैसे तो सब लोगों का करियर हो चुका है, आगे बन चुका है, फिर भी एक एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं जहां पे ज्योतिषी ये बोलते हैं आपको तो आगे जाकर के डॉक्टर ही बनना है, और आप पूरी तरह से डॉक्टर पे फोकस कर रहे हो, शायद बन भी जाओ, पर ये आपको मुक्त कहां कर रहा है? क्या ये ज्ञान आपको मुक्त कर रहा है या बांध रहा है? देखो, उपनिषद वाणी है, सा विद्या या विमुक्त, ये ज्ञान तो वो है जो मुक्त कराए। अगर ज्योतिषी के पास जाकर के ज्योतिष सीख करके आप और कंसेप्ट्स में बंध रहे हो, आपको ये लगता है कि मेरे भाग्य में तो यही है, तो ये तो गड़बड़ हो रही है, तो फिर तो ये वैदिक ज्ञान नहीं है और इसको सीखना भी नहीं चाहिए, करना भी नहीं चाहिए, बेकार है ये तो। फिर अगर आप बंध रहे हो तो आपको और कमजोर बना रहा है ये तो। ज्ञान वो होता है जो आपको एम्पावर करे, आपको रास्ता जरूर बताए, लेकिन साथ साथ स्ट्रेंथ भी बताए कि इस तरह से चलोगे तो और मजबूती से कर पाओगे। चलना तो आपको पड़ेगा। गुरु हमारे साथ में, हमको गोद में भी उठा लेंगे रास्ते में, हाथ पकड़ के लेके जाएंगे, पर चलना तो पड़ेगा।
तो अ, सही मायने में सही jyotish की प्रैक्टिस तो वही होगी जो आपको पॉसिबिलिटीज की तरफ इंडिकेट करे, आपकी स्ट्रेंथ की तरफ लेके जाए, बताए कि आप में क्या वीकनेसेस हैं और इससे कैसे ओवरकम किया जा सकता है, आप में क्या स्ट्रेंथ हैं और इसको कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। तब कुछ यूजफुल बात बनी ना। ये आपको बांधा भी नहीं, आपको, आपको डेस्टिनी ओरिएंटेड भी नहीं बनाया और आपको रास्ता भी दिखाया। आप योग वशिष्ठ रामायण का पहला चैप्टर पढ़ेंगे ना, एक तो, एक तो हमारी योग वशिष्ठ रामायण है द सुप्रीम योगा श्री वेंकटेशानंद वाली। आप कभी ओरिजिनल योग वशिष्ठ रामायण लीजिए, गीता प्रेस वाली, पहला चैप्टर पढ़िए। ऋषि वशिष्ठ ने भगवान राम को जब उपदेश देना शुरू किया पहले चैप्टर के बाद, पहले चैप्टर के बाद, तो उन्होंने भर भर के गालियां दी है उन सब लोगों को जो भाग्य के ऊपर भरोसा करके चलते हैं, कि ऐसे लोग बिल्कुल काम के नहीं होते। वो शब्द भी नहीं बोल सकता मैं जो, जो उसमें लिखे गए हैं कि कैसे कैसे लोग जो दैव दैव करके चलते हैं वो तो बिल्कुल काम के नहीं। तुम ऐसा मत बनो राम, कर्म ही सब कुछ है। देखो ऐसा कोई ज्योतिषी नहीं बोलता, आमतौर पे सभी ज्योतिषी बोलते हैं कि जो है सब कुछ लिखा हुआ ही है, भाग्य के बियॉन्ड कुछ भी नहीं है। इसको हम थोड़ा ठीक से समझेंगे ना, एक्चुअली सब कुछ कर्म ही है, सब कुछ कर्म ही है। आपका भाग्य भी कर्म से ही बना है, आगे भी कर्म से बनेगा, बदलेगा भी कर्म से ही। और क्या कर्म करने से कैसा भाग्य बनेगा, कैसा फ्यूचर बनेगा, कैसे बदलेगा जो प्रारब्ध लेकर के आए हो, पुराने कर्म कैसे बदलेंगे क्या कर्म करने से, यही ज्ञान तो jyotish का ज्ञान है। ये जानना कि हम प्रारब्ध से क्या कर्म लेकर के आए हैं, कौन से कर्म बदलने वाले हैं, कौन से नहीं बदलेंगे। देखो ये तो हमने सुना है ना, गुरुदेव ने अक्सर बोला है कि life is a mix of free will and destiny. कुछ कर्म बदले जा सकते हैं, कुछ नहीं बदले जा सकते, पर ये पता तो हो कौन से बदले जाएंगे, कौन से नहीं बदले जाएंगे। आप जिसको दरवाजा समझ के धक्का लगा रहे हो साल भर से और वो खुल नहीं रहा, कोई बताए तो सही ये दीवार है, दरवाजा नहीं है, दरवाजा कहीं और है। ये jyotish का काम है, ये ज्योतिषी का काम है। यहां पर jyotish की मदद लेनी चाहिए। वो दरवाजा खींचने से खुलेगा, धकेलने से खुलेगा, यहां पर ज्योतिषी की मदद लेनी चाहिए। कौन सी फील्ड में जाना है, किस तरह से काम करना है, परेशानी आ गई तो क्या करें कि जिससे और मजबूती से इसे निपट सके, अपॉर्चुनिटी आ रही है तो क्या क्या करें कि बेटर प्रिपेयर्ड हो सके, हो सके उसको, उसको एक्सप्लोर करने के लिए।
ये ज्योतिषी का काम है। भविष्य बताना तो देखो, मेरी मम्मी मुझे बोलती थी, मम्मी भी ज्योतिषी नहीं थी, मम्मी को ज्योतिष में कोई खास इंटरेस्ट नहीं है, अभी भी नहीं है। पापा ज्योतिषी हैं। तो जब मैं पढ़ाई करता था, मम्मी की बात छोड़ो, मैं मेरे नाना जी की बात बताता हूँ। ये तो विविडली बहुत अच्छे से मेरे को याद है, अब तो नहीं रहे वो, पर मुझे याद है मैं उस वक्त हमारे घर पे गेस्ट आए हुए थे और मैं सीए की तैयारी कर रहा था और अपने ननिहाल नाना नानी के पास जाके रहता था। और पूरा दिन कभी भी पढ़ाई करने के बाद ना थोड़ा, अब हमारा बचपन से संस्कार ऐसे ही थे शुरुआत से कि रेस्ट करना है, मतलब थोड़ी देर बैठ करके विष्णु सहस्त्र नाम पढ़ लिया, थोड़ा ज्योतिष की किताब पढ़ ली, वो बचपन से इंटरेस्ट था। तो, तो ऐसा होता था कभी कभी मैं शाम को, अ, थोड़ा ऐसे ही बैठ जाता था नाना नानी के पास जाकर के, उनसे बातें करता था थोड़ी देर, फिर बैठ के विष्णु सहस्त्र नाम पढ़ रहा था। तो मैं नानी के साथ बातें करके थोड़ी देर विष्णु सहस्त्र नाम पढ़ रहा था, मेरी ज्योतिष की कुछ किताबें पास में रखी होंगी। और नाना जी बाहर से आए मार्केट से, उन्होंने देखा कि पढ़ाई करने की जगह तो ये कर रहा है। उन्होंने अच्छे से डांट लगी और बोला कि तू कभी, तुम कभी सीए तो नहीं बन पाओगे, पंडित या ज्योतिषी जरूर बन जाओगे। ये मेरे नाना ने मुझे बोला था जब मैं इक्कीस साल का था। अब मेरा प्लान नहीं था कि मैं ज्योतिष में ही अपना करियर बनाऊं या ऐसा ही यही जीवन रहेगा मेरा, पर भविष्यवाणी की और एकदम सटीक। उनको तो विश्वास भी नहीं था ज्योतिष पर, उनके घर पे कोई ज्योतिषी आता था तो उनको निकाल देते थे बाहर, पर भविष्यवाणी देखो कितनी सटीक। अक्सर होता है ना, बच्चों को देख करके पेरेंट्स को पता होता है कि क्या करने वाला है आगे। कुछ बहुत ब्राइट बच्चे होते हैं, देख के पता लगता है पूरे परिवार का नाम रोशन करेगा, और करते भी हैं। तो प्रेडिक्शंस तो हम सब लोग करते ही रहते हैं, है ना। आप, आप सुबह सुबह नौ बजे सीएनबीसी चैनल ओपन करो, एक घंटा नौ से दस तक क्या कमाल के प्रेडिक्शंस आते हैं पूरे दिन भर के लिए। वो बोलेंगे ये स्टॉक ऊपर बढ़ेगा यहां तक तो वहां तक बढ़ता है, वो बोलेंगे ये गिरेगा तो वो गिरता है। प्रेडिक्शंस ही तो है, करते ही रहते हैं हम हर जगह प्रेडिक्शंस, है ना। आप कोई फिल्म देख करके आते हो, prediction नहीं करते ये फिल्म फ्लॉप हो जाएगी, फ्लॉप हो जाती है। कैसे हो रहे हैं प्रेडिक्शंस? कर तो रहे हैं हम। हम कुछ पास्ट की चीजें देखते हैं, कुछ प्रेजेंट की चीजें देखते हैं और उसके हिसाब से ट्रेंड प्रोजेक्शन करते हैं कि अभी ऐसा है, पास्ट में ऐसा था तो आगे जाके ऐसा होने वाला है। उसी चीज को मैं आपको ग्रहों से लिंक करना सिखा देता हूं कि अगर ये ग्रह पिछली बार आया था तो उसने ऐसा किया था, अब अगली बार आएगा तो फिर से वैसा करेगा। हो गया ना सिंपल। यही तो प्रेडिक्शंस है। पर क्या इतना जान लेना काफी है?
मेरा हमेशा यही सवाल होता है कि हम ज्योतिष को एक बहुत सीमित दायरे से देखते हैं, जबकि बहुत गहरा और ऐसा सब्जेक्ट है। डॉक्टर बीवी रमन का नाम सबने सुना होगा, बहुत लेजेंडरी ज्योतिषी और वास्तुशास्त्री रहे हैं। पिछले शतक में ये समझो कि उन्होंने ही ज्योतिष शास्त्र को, भारतीय ज्योतिष को पूरी दुनिया तक पहुंचाया। तो गुरुदेव की कृपा है, गुरुदेव का आशीर्वाद है कि उनके परिवार के साथ हमारे, हमारी संस्था के बहुत अच्छे संबंध हैं और अक्सर कई चीजें वो ज्ञान की शेयर करते हैं। तो डॉक्टर बीवी रमन के पौत्र हैं डॉक्टर रामन सुप्रजय रामा जी, कमाल के ज्योतिषी। तीन साल की उम्र से उन्होंने ज्योतिष सीखना शुरू किया, चालीस साल हो गए अभी सीख ही रहे हैं ज्योतिष। तो वो एक बार आश्रम में आए थे, हमने उनसे कुछ आध्यात्म ज्योतिष के ऊपर एक क्लास ऑर्गेनाइज करवाई थी। तो उन्होंने पूछा कि यहाँ पर कितने लोग हैं जो बहुत अच्छा, अच्छे ज्योतिषी हैं और काफी एडवांस लेवल ज्योतिष सीख चुके हैं। बहुत लोगों ने हाथ खड़ा किया। तो उन्होंने पूछा कि हाँ भैया बताइए आप कब से सीख रहे हैं? तो उन्होंने बोला हमको तीन साल हो गए ज्योतिष सीखते हुए, हमने आशुतोष भैया के साथ ज्योतिष सीखा है। किसी ने बोला हमको पांच साल हो गए, हमने और किसी के साथ सीखा है। कोई बोले हमको छह साल हो गए। तो उन्होंने बोला कि वाह बहुत अच्छी बात है, आप बहुत अच्छा, मेरे को देखे आप बहुत अच्छा ज्योतिष सिखाते होंगे कि तीन साल में ही एक्सपर्ट हो गए। मुझे तो चालीस साल हो गए और मैं तो अभी भी स्टूडेंट ही हूँ। मुझे ऐसा लगता है I am still scratching the surface, कि मैं केवल ऊपर ऊपर से ही सरफेस ही स्क्रैच कर रहा हूँ। ज्योतिष ज्ञान इतना गहरा है, पर इसको समझने वाला और इसमें उतरने वाले के लिए वो एक तरह से समझो कि पूरे जीवन भर का, जीवन भर की तपस्या है। जो लोग ज्योतिष में उतरते हैं फिर वो, वो उनकी लाइफस्टाइल ही उस तरह से बनती जाती है। मैं हम अक्सर ये बात करते हैं, अक्सर बात करने की नहीं है, ये फैक्ट ही है, हमने अक्सर नोटिस भी किया है। अगर किसी को ज्योतिष शास्त्र में, जेन्युइनली ज्योतिष शास्त्र में नेम फेम में सबको इंटरेस्ट होता है, पैसे कमाने में बहुत लोगों को इंटरेस्ट होता है, वो ज्योतिष एक जरिया बन जाता है, astrology एक जरिया बन जाता है, वो बात अलग है। जिनको जेन्युइनली ज्योतिष के ज्ञान में इंटरेस्ट आता है, रस आता है और वो सच में गहराई में उतरना चाहते हैं ना, ये समझना चाहिए कि उनको ब्रह्मदेव ने तिलक कर दिया, वो आशीर्वाद है ब्रह्मदेव का। तभी आपको ज्योतिष में गहरे उतरने में रुचि आई है, आपके मन में संकल्प आया कि मुझे गहरे से ज्योतिष सीखना है, इस पूरे ज्ञान को समझना है, अंदर उतरना है। क्योंकि कोई भी वैदिक ज्ञान ले लो, हर, हर स्ट्रीम इतनी गहरी है कि आप उसमें उतरते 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 खुद मिट जाते हो, पर वो ज्ञान कभी खत्म नहीं होता। और करना तो यही है हमको, ज्ञान में मिटना ही है। बुद्धि में कुछ सब कुछ समा तो नहीं सकता, बुद्धि से कुछ पकड़ना नहीं है, बुद्धि को डिसॉल्व करना है ज्ञान में। ज्ञान का पर्पस यही तो है।
जिसमें हमारी बुद्धि खो जाए। जो ज्ञान पकड़ में आ जाए वो अधूरा है। अगर, अगर मुट्ठी बंद में कुछ आती है चीज तो वो अधूरी होती है। जो मुट्ठी खुली में हाथ में रहता है वो पूरा आकाश होता है। तो इस तरह से जब हम jyotish को अप्रोच करते हैं उस रेवरेंस के साथ में, तो ये jyotish हमारा जीवन बदलने वाला हो जाता है। और हमने देखा है बहुत से लोगों का जीवन बदला है, बहुत से लोगों का जीवन बदला है। जिन्होंने jyotish में गहरी डुबकी लगाई है उनकी तो बात ही अलग है। बहुत से लोग जिन्होंने हमारे साथ कुछ, कुछ महीनों का कोर्स भी किया है और जो, जो jyotish का अनुभव हुआ है, आप उनकी बातें भी सुनेंगे हमारे यूट्यूब चैनल पे जाके। बहुत से लोगों ने टेस्टिमोनियल्स दिए हैं। आपको हैरानी होगी कि, कि छह महीने सात महीने में उनको क्या अनुभव हो गया ऐसा, जो ये बात बोल रहे हैं। हमने तो यही सुना था jyotish एक, एक एप्लीके-, एप्लीकेशन वाला ज्ञान है, सीखा, लगाया, बताया, हो गया खत्म। जैसे हमने कुछ मोबाइल यूज करना सीखा है, एक एप्लीकेशन सीखा, कंप्यूटर सीखा, यूज करते हैं, एक्सेल सीखा, यूज करते हैं, एक्सेल से हमारी जिंदगी थोड़ी बदलती है। वैसे ही समझते थे अभी तक jyotish को। वो astrology हो सकता है, मेरे को ज्यादा astrology के बारे में जानकारी नहीं है, क्योंकि हम तो jyotish ही सिखाते हैं और jyotish के ही स्टूडेंट हैं, सीखते भी वही हैं, सिखाते भी वही हैं। तो आई होप, हालांकि ये बहुत बड़ा मोनोलॉग हो गया, एक्चुअली डायलॉग होना चाहिए था अभिषेक भी, अभिषेक जी और मेरे बीच में। अभिषेक जी ने एक सवाल पूछा और मैंने उसी के ऊपर बहुत लंबा लेक्चर दे दिया। आ, और कुछ और किसी और बारे में बात कर सकते हैं तो जरूर आप।
भैया, तो जो आपने वो राम वाली स्टोरी सुनाई ना, एक्चुअल में क्योंकि लोग ज्यादातर Sattva Talks देखते हैं, मुझे भी कई बार ऐसा लगा था, इसके बारे में मैंने चर्चा भी की कि कर्म पे फोकस करते हैं, कर्म पे फोकस करते हैं, हाँ गुरुदेव ने जो जो बोला है बस वो करते जाते हैं, लेकिन आपने एक अलग एंगल दिया उस चीज के ऊपर। तो भैया जो लोग बहुत कर्म प्रधान है उन्हें भी jyotish सीखना चाहिए क्या, जो बोलते हैं कि डट के मेहनत करके कुछ भी अचीव कर, किया जा सकता है लाइफ में?
एक्चुअली ना, एक्चुअली उन्हीं को jyotish सीखना चाहिए जो कर्म प्रधान नहीं है, जो बहुत ज्यादा भाग्य भाग्य करते हैं, तो वो jyotish मत सीखो, नाम खराब करोगे ज्योतिषियों का। <laughs> यही हो रहा है आज। jyotish को लोग मजाक क्यों उड़ाते हैं, क्यों फिल्मों में बताते हैं वो मुन्ना भाई एमबीबीएस में ज्योतिषी का कितना मजाक उड़ाते हैं, क्योंकि वो एकदम फेटलिस्टिक तरीका बता दिया है। वो बोलता है मैंने जो बोल दिया वही होगा। ऐसे नहीं होता है।
कर्म ही प्रधान है और उसी को लेके चलना चाहिए। कर्म से ही पुराने कर्मों को बदला जा सकता है। प्रारब्ध क्या है? पुराने कर्म ही तो हैं जो आप लेकर के आए हो। पहले जो कर्म किए थे उसका कुछ नतीजा आज मिल रहा है, तो उसको उसको आज के कर्म से बदला जा सकता है। कुछ कर्म ऐसे होंगे जो पूरी तरह से बदले जा सकते हैं, जिनको हम अदृढ़ कर्म कहते हैं। कुछ कर्म ऐसे होते हैं जिनको नहीं बदला जा सकता। एक बार हाइट जितनी फिक्स हो गई वो हो गई, अब दो साल मेहनत करो, चार साल मेहनत करो, नहीं बढ़ेगी, तो उसको दृढ़ कर्म कहते हैं। कुछ कर्म ऐसे होते हैं जो एक रेंज में बदले जा सकते हैं, पूरी तरह से नहीं पर थोड़ा कम ज्यादा किया जा सकता है, उनको दृढ़ दृढ़ कर्म कहते हैं। एंड ऑफ द डे है तो सब कर्म की कहानी। कर्म लेकर के आए, अभी कर्म कर रहे हो और इसी कर्म से इस कर्म को बदलना है। ये भाग्य कहाँ है अभी? भाग्य क्या है पहले ये तो बताओ, भाग्य है क्या? प्रारब्ध को ही तो भाग्य बोल रहे हैं,
भैया राइट, प्रारब्ध।
या प्रारब्ध के जो दृढ़ कर्म है उनको बोल रहे हैं भाग्य, जो नहीं बदल पा रहे अब हम।
हम्म।
तो ठीक है, चावल पक गया, आप ही ने पकाया है, अब खाना पड़ेगा, वापस कच्चा करके उसको बर्तन में नहीं डाल सकते।
<laughs> सही।
तो थोड़ा ये समझने वाली बात है, आंख खोल के देखो भाग्य कहाँ है, क्या है भाग्य। जैसे हम अक्सर बोलते हैं, पहले आंख खोल के देखो कि मेरे साथ अच्छा हुआ, मैं अपने कर्म पे, अब अब ये दूसरा आ, इसका एंगल है, मैं अपने कर्म से सब कुछ बदल दूंगा। पहले ये बताओ भाई तुम हो कहाँ, एक बात तो सबसे पहले तुम कहाँ हो पहले ये बता दो। आंख खोल के देखो, मैं मतलब क्या, मैं मतलब क्या, मन, शरीर, बुद्धि। आमतौर पे बुद्धि से ही मैं निकलता है, उसके बियॉन्ड तो हमारी समझ ही नहीं है। जो बुद्धि के परे है वो बुद्धि को समझ में नहीं आता। तो चित्त और अहंकार की तो बात करना ही बेकार है। और बुद्धि, बुद्धि तो मैंने बताया वो भी ग्रहों से बनी हुई है, उसके बियॉन्ड भी जाओ तब भी ग्रह शक्ति है। अगर एक तरह से देखना है तो सब ग्रह ही ग्रहों में खेल रहे हैं, तुम तो हो ही नहीं कहीं। दूसरे एंगल में देखना है तो तुम्हारे कर्म है जो पास किए हैं वही आगे भी तुम्हारे कर्म है, तो सिर्फ कर्म ही कर्म है। किसी भी एंगल से देखो, ये भाग्य तो समझ में नहीं आता मुझे अभी भी।
अ, जय गुरुदेव भैया, आपने
ये जो ये जो मिथ फैलाया गया है ना, एक मिनट, ये जो मिथ फैलाया गया है ना कि तुम्हारे जन्म पत्री में जो ग्रह हैं उसके अनुसार तुम्हारा जीवन, ये वो वो डिसाइड करते हैं, तुम्हारी जन्म पत्री डिसाइड करती है तुम्हारा जीवन कैसे होगा।
हाँ।
सबसे बड़ा मिथ है ये। तुम्हारी जन्म पत्री से डिसाइड नहीं होता कि तुम्हारा जीवन कैसा होगा, डिसाइड होता है तुम्हारे कर्मों से।
प्रारब्ध के कर्म, अभी के कर्म। प्रारब्ध के कर्म, कैसे कर्म लेकर के आए हो, ये इंडिकेट जरूर होता है जन्म के समय की ग्रह स्थिति से, इंडिकेट होता है, डिसाइड नहीं होता। जैसे आप जिस समय जन्म लिया, माता पिता ने आपका समय या डेट नोट कर ली होगी ना कि इस दिन इस समय जन्म हुआ, तो वो जो समय नोट किया गया वो इंग्लिश कैलेंडर का समय था, इंग्लिश घड़ी का समय था, मॉडर्न घड़ी का समय था। एक और सनातन काल से एक घड़ी है जो लगातार चल रही है, उसकी नौ सुइयां हैं जो आकाश में घूम रही है, उसकी नौ सुइयां हैं। एक सुई कभी कहीं होती है, एक सुई कहीं होती है, जिसको हम प्लैनेट्स बोलते हैं, आकाश में घूमते हुए। तो मैं बोल रहा हूं कि आपकी जो जन्म पत्री है वो आपका जन्म समय है। वो वो टाइम नोट करा ना, नौ बज के दस मिनट, वो वो वाला समय है, वो नौ बज के दस मिनट मॉडर्न घड़ी का समय है। ये जन्म पत्री में बताया गया जब आपका जन्म हुआ था तो सूर्य यहाँ थे, चंद्र यहाँ थे, मंगल, बुध, शुक्र, गुरु, शनि, राहु, केतु कहाँ कहाँ पर थे। ये सब घड़ियों का, सारे नौ सुइयों का पोजीशन बता दिया कि ये सुई कहाँ पर थी। ये सिर्फ समय बताया गया है कि इस समय आप पैदा हुए हैं, ये जन्म पत्री है आपकी। और बेसिस कि आप किस समय पैदा हुए हैं, ज्योतिषी को पता होता है कि आप क्या कर्म लेकर के आ रहे हैं। किस समय आप पैदा हुए हैं उससे पता लगता है कि आप क्या कर्म लेके आ रहे हैं। तो जिस समय आपकी जन्म पत्री जो बनती है, जिस समय आप पैदा हुए हैं, उससे सिर्फ इंडिकेट होता है कि आप क्या कर्म लेकर के आ रहे हैं। और जो अब, अब अगर हम थोड़ा और पतंजलि योग सूत्र पे की तरफ जाते हैं तो महर्षि पतंजलि ने बताया है कि तीन चीजें हमको प्रारब्ध से मिलती है, जाति, आयु और भोग। आयु और भोग की तो आगे की बात करते हैं, पहला पहला पॉइंट लेते हैं जाति। जाति मतलब जन्म। तुम्हारा जन्म तुम्हारे प्रारब्ध से होता है। किन माता पिता के यहाँ जन्म लोगे, कैसा परिवार होगा, ये सब चीजें तुम्हारे प्रारब्ध से डिसाइड हो जाती हैं। अब ये, ये प्रारब्ध से डिसाइड हुआ कि माता पिता कौन है, कौन सा परिवार है, तो इसके आगे शरीर डीएनए कैसा मिलेगा वो भी, वो भी प्रारब्ध से डिसाइड हो गया। डीएनए के साथ साथ बचपन में अपब्रिंगिंग कैसी होगी, माहौल कैसा मिलेगा, आध्यात्मिक माहौल मिलेगा, बहुत इंडस्ट्रियलिस्ट, बहुत एम्बिशियस माहौल मिलेगा, कैसा मिलेगा माहौल बचपन, वो भी जन्म से डिसाइड हो गया। स्कूल कैसा मिलेगा ये तो तुमने डिसाइड किया नहीं था, तुम्हारा जन्म जहां पर हुआ पेरेंट्स ने डिसाइड कर लिया स्कूल कैसा मिला। स्कूल में माहौल कैसा मिलेगा तुम्हारे हाथ में नहीं था, टीचर्स कैसे मिलेंगे तुम्हारे हाथ, तो तुम्हारी पूरी अपब्रिंगिंग तुम्हारे हाथ में नहीं रही, वो सब प्रारब्ध से डिसाइड हो गई। जब तुम्हारी अपब्रिंगिंग तुम्हारे हाथ में नहीं रही, वो प्रारब्ध से डिसाइड हो गई, तो वो बुद्धि जो, जो तुम्हारी अपब्रिंगिंग से बनी है, जो तुम्हारे एक्सपीरियंस, एक्सपोजर, एजुकेशन या अपब्रिंगिंग से बनी है, जो डिसाइड करती है क्या सही है क्या गलत है, जो क्या सीखना चाहिए क्या नहीं सीखना चाहिए, वो भी तो तुम्हारे प्रारब्ध से बन गई।
अब इस बुद्धि के बेसिस पे तुम कार्य करते हो, डिसीजंस लेते हो, एग्रेसिवली अपने एम्बिशन को अचीव करते हो, ये मानते हो कि सब भाग्य है या ये मानते हो कि सब कर्म है, ये सब बुद्धि से ही तो बन रहा है। और बुद्धि तो अपने आप प्रारब्ध से बनी। अगर हम इस एंगल से सोचते हैं तो एक्चुअली सब प्रारब्ध से ही चल रहा है, पर प्रारब्ध भी तो तुम्हारा कर्म है। तो कभी-कभी इसको ना बीच में ऐसे भाग्य जैसी वो, वो टोनालिटी मिल जाती है, ऐसा लगता है कि सब कुछ पुराना चल रहा है। इसी बात को लेकर के बोलते हैं कि सब कुछ लिखा हुआ है। सब कुछ लिखा हुआ नहीं है। प्रारब्ध जो है, जैसा मैंने बताया, तीन तरह के कर्मों से बना हुआ है, अदृढ़, दृढ़ और दृढ़ादृढ़। कुछ कर्म बदले जा सकते हैं अभी के क्रियमाण कर्मों से, कुछ कर्म नहीं बदले जा सकते, एक्सेप्ट कर लो, और कुछ एक रेंज में बदले जा सकते हैं। एडवांस कोर्स किया है ना सबने, है ना वो process, it won't change, nothing will change, this is how it is. और दूसरा क्या, it will change, it will change, और फिर फाइनली क्या, बदल दो सब कुछ <laughs> वैलर से। यही तीन कर्मों को टैकल करने के तरीके सिखाए गए।
बहुत बढ़िया मुद्दा है भैया। ये समीर जी कुछ कह रहे हैं, अनम्यूट कर लीजिए समीर।
जी, जय गुरुदेव भैया, आपका ये जो विश्लेषण है ये बड़ा ही सुंदर और बड़ा ही गहरा था। मतलब इतना कर्मों से सब कुछ मतलब जो जुड़ा हुआ है, और हम jyotish को कुछ अलग ही नजरिए से देख रहे थे, जो मतलब आजकल उसका स्वरूप सोशल मीडिया पे या जहां कहीं भी आज तक हमने उसको देखा है, ये बड़ा ही मतलब सुपरफिशियल लेवल का था। आज आपके मुंह से इतना उसकी जो डेप्थ है रियल सेंस में वो आज समझ में आ रही है। मतलब बड़ा ही सुंदर विश्लेषण आपने किया। मेरा आपसे अनुरोध ये था कि jyotiṣ vastu Academy, जो गुरुदेव का विजन है और जो jyotiṣ vastu Academy में जो भी हम jyotish की विद्या को प्राप्त कर सकते हैं, इसके ऊपर आप अपना थोड़ा सा ये डालिए ताकि हम क्या इस jyotish विद्या को, प्राचीन विद्या को सीख सकते हैं, गुरुदेव का इसका विजन क्या है और इसको करने के क्या आयाम हमारे लिए खुलेंगे एज अ स्टूडेंट या एज अ jyotish के तौर पे हम अगर उसको हम एक साधना के रूप में भी अगर हम उसको देखते हैं, प्लीज बताइए भैया।
देखिए, जब शुरुआत हुई थी बहुत साल पहले, तो मुझे याद है एक बार, अ, गुरुदेव के साथ, अ, उनकी कार में पीछे बैठ करके, कभी मौका मिलता है, भाग्य होता है तो, अ, पीछे बैठ करके हम साथ में कहीं से, कहीं से लौट रहे थे, कोई गुरुदेव का टॉक था वहां से, और मैं पीछे बैठा था। और गुरुदेव अक्सर jyotish में कई चीजें सिखाते हैं हमको, कभी-कभी मौका मिलता है उनके साथ बैठना और उनसे डायरेक्ट सीखने का भी। तो कुछ-कुछ ऐसे अमेजिंग सूत्र बता रहे थे गुरुदेव, तुमको पता है ऐसा हो तो ऐसा होता है, ऐसा हो तो ऐसा होता है, तो ये नहीं पता तुमको? मैंने कहा नहीं, ये तो नहीं पता। देखो, एक समय था जब ये सारी बातें हर घर में आम तौर पे पता होती थी, सबको पता होती थी यार। फिर, फिर कुछ और बात करने लग गए। तो कहीं मुझे लगा कि, कि गुरुदेव बोल रहे एक समय था ऐसा जब सबको पता होती थी, तो मुझे लगा इसके ऊपर कुछ करना चाहिए। उस वक्त मैं वीडीएस का एडमिनिस्ट्रेटर था और, और jyotish एक छोटा सा पार्ट था, हम jyotish भी करते थे क्योंकि jyotish में इंटरेस्ट था तो मैं jyotish भी करता था। फिर हमने सोचा कि इसके ऊपर कुछ बड़ा करना चाहिए। फिर गुरुदेव से थोड़ा और आगे बात की और हमने इसके ऊपर एक, उस वक्त छः महीने का एक डिटेल कोर्स लॉन्च किया और एक कॉन्फ्रेंस भी की और कोर्स भी लॉन्च किया और इस तरह धीरे धीरे फिर हमारा jyotish डिपार्टमेंट बढ़ने लगा। उस वक्त तक हमारा एम था कि हम jyotish की अवेयरनेस क्रिएट करें, यानी ये जो चीज छूट गई है jyotish के बारे में, सब लोगों को गलत धारणाएं बन गई हैं, jyotish एक मजाक का विषय रह गया है या नेगेटिवली लिया जाता है, तो लगा कि इसको थोड़ा सही तरीके से प्रेजेंट करना चाहिए क्योंकि ये है नहीं ऐसा jyotish जितना हमने सीखा है उससे, तो यही समझ में आया था। तो उस वक्त हमने बहुत अवेयरनेस के लिए छोटे-छोटे, अ, तीन दो दो वीकेंड्स की क्लासेस लगाई और, अ, चार-चार घंटे की क्लासेस संडेज को और छोटे-छोटे बहुत सारे प्रोग्राम्स करने शुरू किए। और तब से यही एम था कि इस लेवल तक लोगों को लेके आए कि एक इंट्रीग क्रिएट हो, jyotish के बारे में सही समझ आ जाए और उसके बाद सब लोग अपना अपना अपने तरीके से jyotish आगे सीखते रहें, क्योंकि ये जीवन भर का ज्ञान है, ये ऐसा खत्म होता ही नहीं है ज्ञान कभी। तो ये यही, यही इतने समय से चल रहा था। फिर थोड़ा सा लगा कि नहीं, हमको थोड़ा सा कंक्लूसिव भी करना चाहिए, थोड़ा प्रेडिक्शंस भी और ज्यादा ध्यान देने चाहिए, तो हमने प्रेडिक्शंस भी सिखाने शुरू किए। फिर एक दिन कुछ, कुछ समय पहले, कुछ महीने पहले ही गुरुदेव ने बुला के बोला कि ये तुम कब तक ऐसे सिखाओगे, अब, अब तुमको स्कॉलर्स बनाने चाहिए, जो भी तुमसे jyotish सीख के निकले उसका वैल्यू होना चाहिए, स्पेशली art of living से जो jyotish सीख के निकले, क्योंकि बाकी लोग कर रहे हैं वो ठीक है, छह छह महीने, पांच पांच महीने, चार चार महीने, तुम ऐसा मत करो, तुम पूरा jyotish सिखाओ। और जिस तरह से हम टीचर बनाते हैं और टीचर बना के अपने साथ ही रखते हैं, वैसे तुम ज्योतिषी बनाओ और ज्योतिषी बना के उनको पूरा करियर बना के दो, पूरा अपने साथ ही रखो, अपने साथ ही अपॉर्चुनिटीज दो, उन्हीं को सब कुछ आगे कराओ। हालांकि मैं ज्यादा शब्द यूज कर रहा हूँ, गुरुदेव ने कम शब्दों में बात बोली थी समझाने के लिए। तो, तो, तो जो गुरुदेव के मुख से एक शब्द निकला था कि तुमको बेस्ट होना चाहिए, हार्वर्ड बनो तुम jyotish के, लोग लाइन लगा के आए एडमिशन लेने के लिए, उस तरह से काम करो। वो बात फिर मन में उतर गई और उसके बाद फिर हमने इस पूरे प्रोसेस को थोड़ा चेंज किया, अ, पूरे करिकुलम को रिवाइज किया। हमने सोचा कि शुरू तो हम स्क्रैच से करेंगे, पर कम से कम टाइम में स्कॉलरली लेवल तक कैसे लेके जाएं, क्योंकि हमने फिर बहुत सारे अलग-अलग करिकुलम स्टडी किए जो दुनिया भर में अप्रोच क्या चल रही है, अ, इग्नू भी पढ़ा रहे हैं और, और कई यूनिवर्सिटीज jyotish कोर्स सिखा रही हैं, संस्कृत यूनिवर्सिटीज हैं, jyotish की यूनिवर्सिटीज हैं, jyotish के ही डेडिकेटेड कॉलेज हैं जो तीन साल तक केवल, अ, कैलकुलेशन सिखाते हैं, उसके बाद पंचांग सिखाते हैं। बहुत लंबे लंबे कोर्सेज होते हैं और मैंने अक्सर देखा है छः छः सात सात साल, दस दस साल jyotish सीखने के बाद भी prediction पे नहीं आ पाते लोग, या कॉन्फिडेंस नहीं आता प्रेडिक्शन करने का।
जहां पे जहां पे लोगों को prediction का, कई कई लोग prediction भी सिखाते हैं, बहुत जल्दी prediction का कॉन्फिडेंस दे देते हैं, तो वहां पे डेप्थ नहीं होती है। तो हमको लगा कि कुछ तो ऐसा मध्य मार्ग निकालना चाहिए जहां पे प्रिडिक्टिव पार्ट भी आ जाए और और डेप्थ भी रहे, जो इसके पीछे आध्यात्म है jyotish का वो भी समझ में आए, उसमें भी हम थोड़ा उतरे। तो फिर हमने सब कुछ बैलेंस करते हुए कुछ दो साल का एक प्रोग्राम बनाया और गुरुदेव को प्रेजेंट किया। तो देख के गुरुदेव ने बोला कौन आएगा इस प्रोग्राम में। <laughs> रिजेक्ट हो गया हमारा प्रोग्राम। <laughs> गुरुदेव का विजन था कि तुम अगर पूरा थियोरेटिकल ज्ञान पहले दे रहे हो और prediction दो साल के बाद सिखा रहे हो तो वो नहीं चलेगा। तो तुम पहले सेमेस्टर से ही predictions भी सिखाओ और गहराई, दोनों चीजों को साथ में लेके चलो। predictions पहले सेमेस्टर में सिखाना चाहिए, फिर सेकंड सेमेस्टर में नेक्स्ट लेवल, थर्ड सेमेस्टर में नेक्स्ट लेवल। तो ये मुझे लगा ये तो बड़ी कमाल की बात, एकदम रेवोल्यूशनरी थॉट है ये तो। फिर हमने फिर से कुछ नया करिकुलम, बहुत ब्रेनस्टॉर्मिंग की, बड़े बड़े लोगों के साथ जो दुनिया के टॉप ज्योतिषी हैं उनको अप्रोच किया। उन्होंने अग्री भी किया कि वो भी आकर के पढ़ाएंगे और उन्होंने काफी इनपुट्स दिए। और फाइनली एक और अग्री, एक और करिकुलम गुरुदेव के सामने प्रेजेंट किया जो उन्होंने ओके कर दिया। तो अब अब हमने इस पूरे प्रोग्राम को दो साल का प्रोग्राम बनाया है, जो चार सेमेस्टर में डिवाइडेड है। पहले सेमेस्टर में हम jyotish का बेसिक पूरा ज्ञान देते हैं और प्रिडिक्टिव लेवल बिगिन कर देते हैं, यानी आप चार्ट देख करके आप उसको पढ़ सकते हैं कि अगर ऐसा चार्ट है तो इसका ये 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 रिजल्ट आएगा, कैसी पर्सनालिटी होगी, क्या करेगा, इसकी स्ट्रेंथ्स वीकनेसेस क्या हैं, धन है या नहीं है, वो सब बेसिक चीजें आ जाएंगी, एजुकेशन कैसी होगी, ये सब चीजें, मैरिड लाइफ, छोटी मोटी जो आप बेसिक चीजें पढ़ सकते हो। सेकेंड सेमेस्टर में हमने प्लान किया एक एक सब्जेक्ट के अंदर, एक एक टॉपिक के अंदर डीप जाकर के उसके सारे एस्पेक्ट्स को खोलेंगे। यानी अगर हम करियर में गए तो पूरा डिटेल में बात करेंगे, चॉइस ऑफ करियर क्या होनी चाहिए, ups and downs in careers कब होंगे, जॉब कब लगेगी, कब छूटेगी, ट्रांसफर कब होगी, प्रमोशन कब मिलेगा, बिजनेस चाहिए या जॉब चाहिए, किस तरह का बिजनेस होना चाहिए, रिटेल में जाए कि होलसेल में जाए, वो सारी चीजें डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। फिर हम मैरिज पे चले जाएंगे, सेकंड सेमेस्टर में ये सब है, फिर मैरिज मैरिज से रिलेटेड सारी चीजें, मैच मेकिंग वगैरह सब इंक्लूड हो जाएगा। फिर हम मेडिकल पे चले जाएंगे, सारी बीमारियों से रिलेटेड। फिर हम चाइल्ड बर्थ पे चले जाएंगे, लिटिगेशन, इस तरह से जो जो मेन मेन क्वेश्चंस होते हैं आमतौर पे, उन सब चीजों को कैसे एनालाइज किया जाता है वो पूरा सेकंड सेमेस्टर में सिखाएंगे। फिर हम थर्ड सेमेस्टर में इन्हीं में से कुछ टॉपिक के ऊपर आपको स्पेशलाइजेशन कराएंगे। ये आप सेकंड सेमेस्टर तक आपको jyotish का ऑलमोस्ट सारा ज्ञान हो गया, प्रिडिक्टिव jyotish आ गया है, आपको गहराई भी आ गई है, पर अब इसमें स्पेशलाइजेशन, कोई दो सब्जेक्ट चुन लीजिए, आपका रिलेशनशिप या spirituality, करियर या मेडिकल, कुछ भी दो सब्जेक्ट आप चुन सकते हैं। उन दो सब्जेक्ट में आपको और गहराई से एडवांस लेवल की चीजें सिखाई जाएंगी दुनिया के टॉप स्कॉलर्स द्वारा।
टॉप स्कॉलर जब मैं बात कर रहा हूँ, पूरी दुनिया उनको टॉप मानती है, ऐसे स्कॉलर्स वो भी आएंगे। अब ऑफ कोर्स, अ, क्योंकि गुरुदेव हमारे पीछे हैं और जब हम गुरुदेव को रिप्रेजेंट करते हुए किसी को रिप-, अ, किसी को रिक्वेस्ट करते हैं तो सब बहुत हम्बली और बहुत ग्रेसफुली अग्री करते हैं कि हम डेफिनेटली आकर पढ़ाएंगे। थर्ड सेमेस्टर में आपका स्पेशलाइजेशन होगा, प्लस कुछ रेगुलर, कुछ ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होंगे स्पेशलाइजेशन के, कुछ रेगुलर सब्जेक्ट्स होंगे जिसमें हम पंचांग की डेप्थ में जाएंगे और भी चीजें सिखाएंगे। फोर्थ सेमेस्टर में कुछ मास्टर क्लासेस के साथ साथ आपको एक रिसर्च, दो टॉपिक के ऊपर आपके चॉइस है, एक दो या तीन जैसा भी आप कर सकें, उसके बेसिस पे आपको कुछ रिसर्च टॉपिक्स दिए जाएंगे जिसपे आपको रिसर्च खुद करना है और आपको एक मेंटर अलॉट होंगे जो आपको साथ साथ पूरी रिसर्च में गाइड करेंगे। रिसर्च के साथ साथ कुछ एडवांस, अ, मास्टर क्लासेस भी आपको उसमें मिलेंगी। यानी चार सेमेस्टर तक आते आते आप इस लेवल पर होंगे कि आप अपनी खुद की एक रिसर्च पब्लिश कर सकें एक पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर। फिर हम छह महीने की इंटर्नशिप ऑफर करते हैं। दो साल में आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। छह महीने की इंटर्नशिप ऑफर करेंगे हमारी एकेडमी के साथ, जहां पर हमारी वेबसाइट पर ही जो लोग रहना चाहते हैं उनको लिस्टिंग मिलेगी और हम ही आपको, अ, वेबसाइट से ही बहुत से लोग आपको कांटेक्ट कर पाएंगे, अ, कंसल्ट कर पाएंगे। और इंटर्नशिप पूरी होने के बाद एक पूरा फुल फ्लेजेड करियर होगा जिसमें आप, अ, हमारे बाकी ज्योतिषियों जैसे पैनल रहेंगे। सी, हमारे, हमारे ज्योतिष पैनल पे आना it's not an easy thing, बहुत टफ स्क्रीनिंग होता है। तो जो तीन चार ज्योतिषी दिखते हैं आपको, वो बहुत सारी स्क्रीनिंग को पार करके आए हुए हैं। सबकी स्क्रीनिंग हुई है और एक्सटर्नल स्क्रीनिंग हुई है, हमने इंटरनली नहीं की है। यानी हम दुनिया के टॉप स्कॉलर्स को साथ में लाए, उनके थ्रू इंटरव्यू हुआ, वाइवा हुआ, ग्रिलिंग हुई, और उसके बाद उन्होंने पास किया तो पास, फेल किया तो फेल। तो अब तक कई लोग, सौ के आसपास लोग इंटरव्यूज दे चुके हैं। आप देखेंगे चार लोग हमारे पैनल पे। तो हम, हम चाहते हैं कि वो क्वालिटी मेंटेन रहे। तो हम सिर्फ ज्योतिष सिखा करके छोड़ देंगे ऐसा नहीं है कि अपने आप जो करना है करते रहो, हमने बना दिया तुमको ज्योतिष। हम आपको उस लेवल पे लाना चाहते हैं जहां पर इस तरह के लोग ऑलरेडी एम्पैनल्ड हैं। और इसके बाद art of living jyotish vastu को रिप्रेजेंट करने वाले हो जाएंगे। अगर आप चाहें तो आप, आप चाहें तो अपना अपना प्रैक्टिस भी शुरू कर सकते हैं। But then you are a certified Jyotish consultant and a trainer by the Art of Living Jyotish Vastu Academy, और वो क्वालिटी काफी अच्छी होगी। पर्पस तो यही है कि हम बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट्स या ज्योतिषीज क्रिएट करें जो पूरी दुनिया में गुरुदेव का नाम और हमारे ऑर्गेनाइजेशन का नाम और ऊंचा करें।
तो इस पर्पज से ही हमने दो साल का प्रोग्राम बनाया। अब अब इसमें थोड़ा सा स्क्रीनिंग डिफिकल्ट हो जाएगी क्योंकि हमको बेस्ट क्वालिटी चाहिए टुवर्ड्स द एंड। तो हर एक सेमेस्टर के बाद एक एग्जाम होगा, जो वो एग्जाम पास करेगा वही नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए एलिजिबल होगा। ये एक ट्विस्ट है इसमें। <laughs> फर्स्ट सेमेस्टर में अगर आपने ज्वाइन किया, आपने वो पढ़ाई की है अच्छे से, एग्जाम पास करोगे तभी आप सेकंड सेमेस्टर के लिए एलिजिबल होगे, नहीं तो आपको फिर से फर्स्ट सेमेस्टर रिपीट करवा देंगे। रिपीट करने के लिए कोई दोबारा फीस देने की जरूरत नहीं है। हमको चाहिए कि अच्छे से अच्छे लोग बार बार आगे बढ़ें, तो हम चाहते हैं कि जिन्होंने एक सेमेस्टर पे एफर्ट किया उन्हीं को दोबारा आगे बढ़ाने की कोशिश करें। उसके लिए दोबारा फीस देने की जरूरत नहीं है। पर जब तक आप एग्जाम क्लियर नहीं करोगे, एक रिटन एग्जाम और एक वाइवा, तब तक सेकंड में नहीं जा सकते। सेकंड में आ गए, उसके बाद वहां का एग्जाम क्लियर करोगे तो थर्ड में, थर्ड का क्लियर करोगे तो फोर्थ में, और जब फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम क्लियर होगा तो फाइनली आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, जो बहुत वैल्यूएबल सर्टिफिकेट होने वाला है आने वाले टाइम में।
भैया
फ्रेशर्स कर सकते हैं, फ्रेशर्स के लिए ही है। और ये बहुत ही सिंपल, हफ्ते में सिर्फ दो घंटा वीकेंड पर ऑनलाइन रहने वाला है, और इससे ज्यादा सिंपल तरीका हो नहीं सकता इस नॉलेज को डिसेमिनेट करने का। दो घंटा हफ्ते में, सैटरडे रात को, अगर इंटरनेशनल आप किसी दूसरी कंट्री में हैं तो सैटरडे रात को साढ़े आठ से साढ़े दस बजे तक एक क्लास रहेगी। और अगर आप वेस्टर्न साइड में हैं इंडिया से तो वो आपके लिए सूटेबल रहेगा। अगर आप इंडिया में हैं या ईस्टर्न साइड में हैं तो संडे आफ्टरनून को ढाई से साढ़े चार बजे तक। तो जो सैटरडे इवनिंग की क्लास है साढ़े आठ से साढ़े दस, वो इंग्लिश बैच है, और जो संडे आफ्टरनून क्लास है ढाई से साढ़े चार, वो हिंदी बैच है। तो आपको जो भी लैंग्वेज कंफर्टेबल हो उसमें आप आ सकते हैं।
भैया एक चीज पूछना चाहूँ, मैं एक चीज पूछना चाहूंगा इसमें कि जिस तरीके से आपने बताया कि ये कोई भी कर सकता है, वर्किंग हो ये हो, एग्जाम पास करना, अगर हम सिर्फ क्लास अटेंड करते हैं और एक दो घंटा सेल्फ स्टडी करते हैं, ऐसा सारे टाइम किए तो एग्जाम पास हो सकता है क्या? कि इसमें एग्जाम, क्योंकि ये jyotish थोड़ा सा लोगों को टफ भी लग रहा है, और जिस तरह आपने एक्सप्लेन किया कि हम लोग बेस्ट ऑफ द बेस्ट करने वाले हैं, तो कितनी सेल्फ स्टडी रिक्वायर्ड होगी उसके बाद, क्लास अटेंड करने के बाद?
हम्म। देखो, एज ए सीनियर स्टूडेंट बात कर रहा हूं मैं, नॉट एज ए टीचर। अभी आप भूल जाओ कि मैं टीचर टीचर हूं, क्योंकि मैं भी jyotish का स्टूडेंट हूं। मैं अभी भी कहीं ना कहीं क्लासेस अटेंड करता रहता हूं, पढ़ता रहता हूं। और मेरे एक्सपीरियंस में ये आया है कि लाइव क्लास में अटेंड करने के बाद उस क्लास को एक बार फिर से, उसकी रिकॉर्डिंग एक बार फिर से हफ्ते भर में सुननी पड़ती है, तो बात उतरती है पूरी तरह से। और जब हम दूसरी बार रिकॉर्डिंग सुनते हैं तो मैं नोट्स भी बनाता हूँ। पहली बार में भी नोट्स बनाता हूँ, दूसरी बार में बहुत और क्लैरिटी से नोट्स बनते हैं। और जब दूसरी बार सुनते हैं ना तो पॉज कर करके सुनते हैं।
अच्छा ये बोला, आ, ये इंपॉर्टेंट था, नोट बना लो। फिर सुना कुछ अच्छा लगा, हाँ ये भी अच्छा है, नोट बना लो। ये तो छूट गया था, नोट बना लो। तो अगर आप लाइव क्लास अटेंड कर रहे हैं और हफ्ते में एक बार ठीक से अपने नोट्स को करेक्ट करते हुए सुन भी रहे हैं रिकॉर्डिंग को, इतना इनफ है।
यस भैया, तो मुझे लगता है कि
उसके अलावा कभी-कभी थोड़ा होमवर्क मिलेगा, वो इतना नहीं होता, वो एक घंटे में कंप्लीट हो जाता है अगर, अगर ये दोनों प्रोसेस ठीक से किया है तो।
मतलब जो वर्किंग है, वर्किंग है वो भी कर सकते हैं। कभी मान लो भैया लाइव क्लास किसी की छूट गई तो वो उनको रिकॉर्डिंग देख देख के आराम से कर सकते हैं।
बिल्कुल। यूजुअली क्लास खत्म होने के दो से तीन घंटे में, अ, हम रिकॉर्डिंग अपलोड कर देते हैं।
तो भैया इसमें
कभी-कभी बहुत लेट हो जाता है, कभी जूम से ही वो डाउनलोड नहीं होता है या कुछ होता है, तो नेक्स्ट मॉर्निंग तक हो जाता है मैक्सिमम।
भैया एक और सवाल पूछे तो इस वक्त बहुत ज्यादा लोग आपको देख रहे हैं क्योंकि आपका बोलने का तरीका बहुत ही अच्छा है, तो आप ही रहोगे क्या मतलब ये इसमें, और आपके कितने क्लासेस मतलब मिलेंगे क्या आपके खुद के?
हम्म। जी, फर्स्ट सेमेस्टर मोस्टली मैं ही ले रहा हूँ, मेरे साथ में डॉक्टर निश्चय नागौरी भी रहेंगे। सेकंड सेमेस्टर डिवाइडेड रहेगा, मैं हूँ, डॉक्टर निश्चय नागौरी हैं हमारे साथ, अ, अ, मिलिंद गुप्ता जी हैं, अमेजिंग स्कॉलर हैं जो ज्योतिष और vastu के, अ, तो, अ, तो हम तीनों मिलकर के सेकंड सेमेस्टर लेने वाले हैं। थर्ड सेमेस्टर में आपको हमारे भी गुरु मिलेंगे <laughs> ज्योतिष गुरु।
अद्भुत भैया, बहुत बहुत अमेजिंग है।
जी।
मैं तीन बातें बताना चाहूंगा इस वक्त लोगों को। आप लोग ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स इस वक्त जरूर चेक कीजिए। अगर आपको इस वक्त डिस्क्रिप्शन बॉक्स नहीं दिख रहा है ना, अगर आप यूट्यूब में देख रहे हैं तो आप एक बार ये रीलोड कर लीजिए इस पेज को और फिर उसके बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए। आपको इसमें तीन चीजें मिलेंगी। जो लोग एकदम एंथुजियास्टिक हो गए हैं कि ये सीखना है तो आप डायरेक्ट जाके रजिस्टर कर सकते हैं, आपको लिंक मिला हुआ है। और जो यो, जो लोग यहाँ पे देख रहे हैं उनके लिए भी मैं डाल दे रहा हूँ कमेंट सेक्शन में, आपको भी आ गया है। तो आपको ये लिंक दिख रही होगी W W dot Jyotish Vastu academy dot com, आगे आ, आपको पूरी लिंक दिख रही है, वहां पे जाके आप रजिस्टर कर सकते हैं। अभी रजिस्टर करना नहीं है, कुछ और क्वायरीज है या फिर मैं जस्ट इंटरेस्टेड हो गया हूं इस चीज के लिए, तो सबसे नीचे आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिख रहा है, उस पे जाइए, तुरंत क्लिक करके बस ऐड हो जाइए वो ग्रुप में, ताकि आपको सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहे इस, अ, प्रोग्राम और ज्योतिष vastu Academy के अराउंड।
तीसरा जो आपको लिंक देख, दिख रहा है, अगर आप सोच रहे हैं कि चलो मुझे करना तो है लेकिन इस वक्त मुझे कंसल्टेशन ज्यादा जरूरी है और वो भी सही कंसल्टेशन, तो jyotiṣ vastu Academy का वेबसाइट का लिंक है, वहां पे जाके आप कंसल्टेशन भी बुक कर सकते हैं। लिमिटेड सीट्स है, तो आप जरूर इस चीज के लिए सबसे पहले अप्लाई करें। भैया ये कब से शुरू हो रहा है ये भी बता दीजिए और कब तक अप्लाई कर सकते हैं।
जी, आप अप्लाई कर सकते हैं। अ, वैसे तो शुरुआत हो रही है, हमने बहुत शुभ दिन निकाला है जिसको ऋषि पंचमी बोलते हैं। नवरात्रि की जो पंचमी होती है वो किसी भी पढ़ाई को शुरू करने के लिए बहुत अच्छा दिन माना जाता है। तो नवरात्रि के आज, आज द्वितीया है और अ, पंचमी एक्चुअली जो हम देख रहे हैं समय वो परसों रात से शुरू हो जाएगी, परसों शाम से शुरू हो जाएगी। तो परसों तक पूरा दिन तक का तो समय है ही। परसों रात को हमारा इनिशिएशन होगा जिसमें हम गुरु पूजा करेंगे और नवग्रह स्तोत्र और कुछ चीजों में इनिशिएशन होता है। और जो एक्चुअल क्लास शुरू होगी वो सैटरडे को इंग्लिश, इंग्लिश बैच शुरू हो जाएगा सैटरडे 8:30 टू 10:30, और संडे आफ्टरनून से अ, हमारा हिंदी बैच 2:30 टू 4:30 दोपहर को। तो उससे पहले रजिस्टर कर लें, वो इम्पोर्टेंट है। अगर आप इनिशिएशन से पहले कर पाएंगे तो लाइव इनिशिएशन में रह पाएंगे, नहीं तो आपको फिर रिकॉर्डिंग इनिशिएशन में रहना, रहना रहेगा।
ये jyotish के हिस-, हाँ मैं एक चीज जो पूछा, ये jyotish के हिसाब से भी बहुत सही समय है ना कुछ नया शुरू करने का।
अच्छा भैया, मैं एक चीज
हाँ, जैसे आप,
इनफैक्ट ये साल कुछ नया सीखने के लिए बहुत अच्छा है। जैसा अभी हम तो कल परसों में, क्योंकि युगादि भी कल ही है, कल ही गई है, कल से ही नया साल शुरू हुआ है, तो बात कर ही रहे थे कि इस वर्ष का जो वर्ष कुंडली बनी है उसमें धनु लग्न आया है, यानी गुरु का लग्न आया है, और गुरु पंचम स्थान में बुध के साथ में शिष्य, शिष्य और गुरु साथ में लर्निंग के स्थान पे बैठे हैं। तो ये साल कुछ विशेष कृपा प्राप्त होने वाली है हम सबको गुरुदेव से, और विशेष सन्निधि भी मिल सकती है गुरुदेव की, क्योंकि इस वक्त गुरु, ये साल गुरु शिष्य परंपरा के लिए, गुरु शिष्य संबंध के लिए बहुत अच्छा साल होने वाला है। तो कुछ ना कुछ नया ज्ञान, कुछ अच्छी चीजें सामने आएंगी, खुलेंगी। तो एनीवेज ये बहुत अच्छे साल पे और अच्छे टाइम पे शुरुआत हो रही है, अच्छे मुहूर्त पे, और गुरुदेव का आशीर्वाद तो है ही हमारे साथ। तो, अ, उम्मीद है कि
क्योंकि भैया ये चीज मैंने इसके पीछे क्यों पूछा मैं बता, ये आपका ही वीडियो लोगों ने बहुत ज्यादा वायरल हुआ है और देखा है, जिसपे आपने बोला था कि ये 23 तारीख तक कुछ तो है, तो that's why I, I just asked.
हम्म,
लेकिन ये नया, ये सीखने के लिए बहुत अच्छा टाइम है जैसे आपने बोला, और ये तो अध्यात्म के रिलेटेड इस टाइम में ज्यादा एक्टिविटी करनी भी चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल,
हाँ, यस समीर जी, सेइंग समथिंग।
बिल्कुल।
मैं बेसिकली एक चीज हाईलाइट करना चाहूंगा यहाँ पे कि जैसे अभी भैया ने काफी सारी चीजें इसके बारे में <clears throat> आपको बताई दी है, बट इस कोर्स को बेसिकली अलग क्या बनाती है बाकी सारी जगहों से, वो ये है कि इसको लाइफ टाइम आपको रिकॉर्डिंग्स इसके मिलते हैं, जिससे आप बार बार इसको रीलर्न कर सकते हैं। दूसरा क्या है, इसमें आपको कम्युनिटी सपोर्ट मिलता है जो कि बहुत सारी जगहों पे नहीं मिलता है, क्योंकि कई बार इवन जो बहुत ही दिग्गज जो एस्ट्रोलॉजर्स है जो अपनी टीचिंग्स देते हैं, तो वो बेसिकली उसमें क्या होता है कि कई बार वो सिर्फ वन टाइम होता है। तो यहाँ पे ऐसा है कि ये पूरा का पूरा जो कम्युनिटी सपोर्ट जो आपको मिलता है या मेंटरिंग आपके साथ हमेशा चलती रहती है, ये सिर्फ और सिर्फ jyotiṣVāstu Academy में हमारे यहाँ पे है। तो ये कुछ ऐसे कारण है कि एक तो गुरुदेव का विजन और उनकी ब्लेसिंग्स तो है ही, ये अपने आप में बहुत बड़ा एक यूनिक चीज है जो कहीं पे भी नहीं है इस वक्त। और एक इंडिविजुअल मतलब एस्ट्रोलॉजर कोई भी दिग्गज जिनके पास आप जाके ये सीखे, तो इसमें क्या है कि there are a panel of amazing genius astrologers who are coming together under the guidance of Gurudev Sri Sri Ravishankar ji. और Art of Living के इस अम्ब्रेला में ये जो jyotish का जो प्रोग्राम है ये अपने आप में बहुत यूनिक है। तो बेसिकली ये कम्युनिटी सपोर्ट, फिर आप इसको बार बार रीलर्न कर सकते हैं, और रिगरस ट्रेनिंग जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपके रिगरस इवैल्यूएशन पे बेस्ड है। तो ये मेरी जानकारी में जितना मैंने रिसर्च किया, अभी जैसे भैया के साथ मेरी काफी बातें हो रही थी, तो ये कहीं पे भी इस वक्त मुझे अभी इस वक्त दिखा नहीं है। तो डेफिनेटली ये अपने आप में बहुत ही एक यूनिक प्रोग्राम है और इसका आपको फायदा उठाना चाहिए। This is not an opportunity to be missed. तो ये मैं थोड़ा सा एक हाईलाइट करना चाह रहा हूँ। जय गुरुदेव।
इनफैक्ट इसको मैं एक लाइन में अगर समराइज करूँ तो आप यहाँ पर कोर्स ज्वाइन करने की बात नहीं है, यहाँ पर एक लाइफ टाइम jyotish लर्निंग कम्युनिटी ज्वाइन करने की बात है। तो कोर्स तो उसका पार्ट रहेगा ही, पर लाइफ टाइम के लिए jyotish लर्निंग चलती रहेगी। हम सब स्टूडेंट्स हैं, हम सब सीखते रहेंगे, शेयर करते रहेंगे एक दूसरे के साथ।
एक क्वेश्चन जो सबसे ज्यादा बार पॉपअप हो रहा है उसका मैं जवाब देना चाहूंगा। लोग पूछ रहे हैं
एक, एक और चीज अभिषेक जी, उस क्वेश्चन से पहले एक और चीज साथ में, ये लाइफ टाइम jyotish लर्निंग कम्युनिटी रहेगी जिसमें हम सब लोग साथ साथ jyotish सीखेंगे और कभी-कभी गुरुदेव भी आएंगे <laughs> कुछ सिखाने के लिए।
हाँ, आओ भैया, ये तो सबसे बड़ा सरप्राइज, ये सबसे बड़ा सरप्राइज था।
<laughs>
आ, कुछ लोग पूछ रहे हैं आ, कि बाकी क्या सारी चीजें होगी, मैं आपको बताऊंगा। आपको और कोई भी जानकारी चाहिए जैसे डोनेशन एक्सेट्रा जो भी है, तो आप जरूर वो नंबर्स पे कॉल कीजिए, तो वहां पे आपको पूरी और जानकारी दी जाएगी कि क्या है कैसे है। और आपको वो नंबर डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। अगर आपको नंबर पे कॉल करना थोड़ा बहुत डिफिकल्ट जा रहा है तो आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करके वहां पे बाकी जितनी भी क्वेरीज है इसके रिलेटेड वो रिजॉल्व कर देंगे आप आपका। और भैया इतना बड़ा, हाँ भैया कुछ कह रहे थे।
हाँ, वो नंबर पे कॉल करेंगे तो एक्चुअली ऑफिस टाइमिंग के बीच में तो आंसर कर लेते हैं, पर यूजुअली अगर नंबर पे व्हाट्सएप करेंगे तो आपको जल्दी रिप्लाई मिल जाएगा।
यस यस, तो जिनको थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन चेक नहीं कर पा रहे उनके लिए मैं बता देता हूँ, नंबर है 9111333132, 9111333132 ये नंबर है, तो आप इस पे व्हाट्सएप कर सकते हैं।
जी।
आ, इतना बड़ा session था, इतना ज्यादा आपने इतना सारा नॉलेज दिया इस session में और कितने अच्छे से आपने सबको बताया। मैं भैया आपको बताना चाहूंगा कि ये one of the biggest session है इस साल का Sattva Talks में जब आप आए हो। इतना ज्यादा क्राउड होता नहीं है यूजुअली। सो भैया आपका ऑरा इतना स्ट्रांग है और ये नॉलेज सुनने के लिए लोगों की इच्छा इतनी ज्यादा है, दोनों का मैच हुआ आज के इस session में और बहुत ज्यादा लोग हैं जो सही में इसमें और, अ, आगे आना चाह रहे हैं। तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कोई भी एक भी जन ऐसा ना हो जो कि वो व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड ना हो, सब लोग ऐड हो जाइए अगर आप जरा से भी इंटरेस्टेड हैं। इस session को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, आप ये सेवा जरूर कीजिएगा, ये ज्ञान सब तक पहुंचना चाहिए। गुरुदेव का जो विजन है कि हर मीन्स हम लोग ये नॉलेज को फैला पाए, और तो इसके लिए थोड़ा बहुत आप भी इसको शेयर कीजिए, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। हम लोग ऐसे ही सेशंस करते रहते हैं। और Sameer ji, you want to say something on this? Unmute करके।
नहीं, मैं, अ, अभी, अ, कुछ कहने की मतलब स्थिति में ही नहीं हूँ, क्योंकि भैया ने इतना सुंदर विश्लेषण पूरा किया हुआ है। और वैसे भी अगर कोई, अ, यहाँ मैं मतलब सिर्फ, सिर्फ यही अनुरोध करूंगा कि एक अपॉर्चुनिटी है जिसको आप मिस ना करें, क्योंकि, अ, गुरुदेव का विजन तो है ही, प्लस ये जो अपॉर्चुनिटी हमें जो सीखने का मौका मिलेगा, ये हम अपने अंतर्मन की ज्योति को जानने का, जो गुरुदेव ने हमेशा कहा है, वो डेफिनेटली बहुत बड़ी है। तो इसे एक, अ, मतलब जैसे भैया ने बोला, एक अपॉर्चुनिटी एक बड़ी है कि एक आप ब्रह्मांड के जो हम रहस्यों को जानना चाहते हैं, काल की गणना को हम जो जानना चाहते हैं, ये उससे भी कई गुना ज्यादा बड़ा एक साइंस है। तो इसको जरूर आप सीखें। जय गुरुदेव।
जय गुरु। तो आशुतोष भैया जाने से पहले, क्योंकि लोग अभी हैंड रेस कर रहे हैं, मैं सभी को बोलूंगा कि आप लोग क्वेरीज ग्रुप में पूछिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में। जाने से पहले आशुतोष भैया आखिरी कोई एक मैसेज जो आप देना चाहोगे लोगों को।
देखिए, ये साल, अ, हालांकि अभी हम नए साल में एंटर कर रहे हैं, जहां ये साल, अ, आध्यात्मिक पथ पे रहने वालों के लिए बहुत शुभ हो सकता है, वहीं इस साल का क्रोधी नाम है तो थोड़ा हेल्थ पे ट्रबल्स रह सकती हैं। मंगल और शनि, अ, राजा और मंत्री हैं, तो थोड़ा सा एग्रेशन, थोड़ा सा हीटेड माहौल आसपास रह सकता है।
तो कोशिश कीजिए कि जहां तक हो सके आ, अपने गुस्से को थोड़ा सा कंट्रोल रखें, कभी गुस्से में आके कोई निर्णय ना लें। और अगर आप हर रोज हनुमान चालीसा कर सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। अगर सात बार करेंगे तो बेस्ट है। हनुमान उसमें लिखा ही है, जो सत बार पाठ कर कोई छूटे ही बंद महासुख होई। तो सात बार अगर रोज हनुमान चालीसा एटलीस्ट ट्वेंटी थर्ड तक, ट्वेंटी थर्ड तक शनि और मंगल एक साथ एक ही एक ही राशि में है। ट्वेंटी थर्ड को फॉर्चुनेटली हनुमान जयंती भी है। ट्वेंटी थर्ड तक आप प्लीज साथ में हनुमान चालीसा कीजिए। और और एनीवेज अभी इन दिनों कुछ आ, आ, हमारी team Alka ji and the entire team Hanuman Chalisa का हर रोज डेली आधे घंटे का पारायण चल रहा है ऑनलाइन, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बारह तारीख को यानी सेम डे जिस दिन हमारा कोर्स की शुरुआत है उसी दिन शाम को गुरुदेव भी सत्संग में हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे। ये ये कुछ ऐसी बात नहीं है जो सिर्फ ज्योतिषीय है। इस वक्त कुछ तो है ऐसा प्रकृति में जो केवल हनुमान जी का नाम स्मरण करने से ही शांत होगा। और ये ये केवल मेरे मन से उठा हुआ है, मन से उठा हुआ या मेरे ज्ञान से आया हुआ कोई विश्लेषण नहीं है कि हनुमान चालीसा करना है। जितने भी मैंने देखा है कि जो भी थोड़े से प्रज्ञावान लोग हैं उनके अंदर से ये संकल्प उठ रहा है कि हमको बहुत, बहुत सारी हनुमान चालीसा करनी चाहिए। तो कुछ तो है इस वक्त सूक्ष्म जगत में जो केवल हनुमान की शक्ति, हनुमान जी की शक्ति से ही संभलने वाला है। और हनुमान जी की शक्ति को जगाए रखने के लिए सूक्ष्म जगत में उसको और मजबूती बनाए, वैसे तो हनुमान जी को किसी और शक्ति की जरूरत नहीं है, पर हाँ हमारे सूक्ष्म जगत में, हमारे आसपास के सूक्ष्म जगत में उस शक्ति को जगाए रखने के लिए हमको हनुमान चालीसा जरूर करते रहना चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और जरूरी है। एटलीस्ट एक महीने तक, ट्वेंटी थर्ड तक भी कर लें और तेरह दिन, दो हफ्ते तक भी, तो भी काफी चीजें टल जाएंगी।
वंडरफुल, वंडरफुल भैया। भैया आपके साथ ये session बहुत ही अद्भुत था और मैं तो सभी लोगों को यही बोलूंगा कि ये session को आप जोर लगा के शेयर कीजिएगा ताकि ये नॉलेज सब तक पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद आशुतोष भैया आपका आने के लिए, इतना बढ़िया।
Thank you so much Abhishek ji, thank you Sameer ji for inviting.
Thank you.
Pleasure is all mine.